Good evening to all of you. मैं हूं मंजीत राय, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल बिहार अड्डा 24/7 पर। और आप सभी लोगों को पता है कि बिहार बीएड एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन की रिक्वायरमेंट को देखते हुए हम लोगों ने इस पूरी जो तैयारी की प्रक्रिया है इसको शुरू कर दी है और लगातार ये क्लासेस चल रही हैं। और आज इसी कड़ी में मेरी जो क्लासेस डेली नौ बजे होती हैं, आज मैराथन सेशन है तो आज क्लास की ड्यूरेशन दो घंटे तक रहेगी। और आज के सेशन में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि 40 जो प्रश्न आएंगे जीके जीएस के, उसमें कहां से किस एरिया से कितने प्रश्न आने हैं। तो चलिए आप सभी का पुनः मैं स्वागत करता हूं और इस सेशन को प्रारंभ करता हूं। प्रारंभ करने से कर, पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि आप लोग सेशन के लिंक को थोड़ा शेयर कर दीजिए ताकि आपके और भी मित्र जो लोग तैयारी करते हैं वो जुड़ पाएंगे, क्योंकि आज का सेशन है कई मायनों में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। क्योंकि आपको पता है कि 40 जो प्रश्न आते हैं, देखिए जीके जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है। और आपको एक चीज़ और मैं बता दूं कि अड्डा 24/7 का जो ऑफिशियल जो एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, आप सभी लोग इसे डाउनलोड कर लीजिए। आप लोग quiz, current affairs, daily quiz, subject wise quiz attempt करके आप अपने आप को इवेलुएट और आप अपने आप की प्रिपरेशन को और भी स्पीड अप कर सकते हैं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी चैनल के माध्यम से हम लोग डेली जुड़ पाते हैं, आप लोग जुड़ पाते हैं और एक दूसरे के बीच माध्यम का काम करता है, तो आपकी तैयारी के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। बिहार में कोई भी कोर्सेस आप प्रिपेयर कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम्स के लिए आप जा रहे हैं, तो बिहार अड्डा 24/7 की टीम के द्वारा आपको प्रोवाइड की जाती हैं कंप्लीट क्लासेस। ठीक है, तो आज हमारे सामने जो पहला प्रश्न आ चुका है और हमारे साथ जुड़ चुके हैं जो लोग भी, आ, शानू कुमारी, राधे राधे एंड शालिनी, ज्योति, पवन, बिक्की, राहुल, राधा, आरती एंड संस्कृति राज जी, राधा गुप्ता एंड रविशंकर, चांदनी, अदिति, मुकेश, अमित, अलका, अनामिका, अदिति, जितेंद्र, ट्विंकल, बक्सर, सभी का स्वागत करता हूं मैं बिहार अड्डा 24/7 पर। आज पहला प्रश्न है राहुल झा जी, नमस्कार। तो सेशन के लिंक को जरूर शेयर कर दीजिए ताकि और भी आपके फ्रेंड्स जो लोग भी प्रिपेयर करते हैं वो जुड़ जाए। जैसा हमने कहा कि बिहार बीएड की रिसोर्सेज काफ़ी कम अवेलेबल है यूट्यूब पर और हम लोगों ने इसे शुरू किया है। बिहार बीएड के एग्ज़ाम जो आपको पता है संभावित जो डेट डिक्लेयर किया गया है ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के द्वारा 8 अप्रैल को आ, और उसी कड़ी में हमारी जो है प्रिपरेशन चल रही है। तो पहला जो प्रश्न आपके सामने है कि हाल ही में, देखिए एक चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूं कि जो 40 क्वेश्चंस जीके जीएस के आने हैं जीके जीएस के 40 क्वेश्चंस आने हैं। आपको मैं बता दूं कि इसमें से इसमें से 12 क्वेश्चंस जो रहेंगे, 12 क्वेश्चन ये करंट अफेयर का रहेगा, ठीक है। 12 क्वेश्चन जो है करंट अफेयर का रहेगा और इसलिए करंट अफेयर को भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद यहाँ पर आठ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो जनरल अवेयरनेस के कॉन्टेक्स्ट में होगा। जनरल अवेयरनेस कहने का मतलब जो बेसिक्स क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, बेसिक्स क्वेश्चंस होंगे, बिल्कुल आ, आसान होंगे बट अलग अलग एरियाज के होंगे। तो बारह आठ बीस, बाकी के बीस क्वेश्चन जो होंगे ना, इसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, ये सेक्शंस और साइंस मिला करके होगा। ये प्रीवियस ईयर पेपर का मैंने एनालिसिस किया है, इसका निचोड़ मैं आपके सामने रख रहा हूँ। दिस इज अ कंक्लूजन कि करंट का जो समावेश बहुत ज़्यादा रहेगा। तो आज के सेशन में हमने करीब करीब 30 क्वेश्चन जो हैं करंट के स्टार्ट करने के लिए मैं लगाया हूं कि करंट के सवाल, उसके बाद लास्ट फिर आगे के प्रश्न रहेंगे वो आपके इस इन सेक्शन से रहेंगे। तो चलिए हम लोग करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और यहाँ देखेंगे हाल ही में किस देश ने यूरो को अपनी मुद्रा के रूप में अपनाया है। यूरो आपको पता है कि दुनिया की ऐसी पांच करेंसी हैं, दुनिया की ऐसी पांच करेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा रिकग्नाइज किया गया है, जो फॉरेक्स के रूप में, विदेशी मुद्रा भंडार के रूप में मेंटेन होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन डीएलएड में बिल्कुल आएगा Jitendra Kumar ji, not only DElEd, आप इस कोई भी पेपर वन डे एग्जाम्स आप दे रहे हैं हर जगह एप्लीकेबल है। इवन आप टीईटी पेपर्स देते हैं, सीटेट के पेपर्स देते हैं, टीचिंग के कोई भी एग्जाम्स देते हैं जहां पर आपको पता है 50 क्वेश्चंस जो होते हैं वो मिक्स्ड क्वेश्चंस होते हैं, तो वहां पर जीके के क्वेश्चंस, करंट के क्वेश्चंस रहते हैं, वो इसी लेवल के होंगे, बिल्कुल एग्जैक्टली सेम ही रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आ, कि पांच करेंसी आईएमएफ के द्वारा रिकग्नाइज किया गया है, उसमें डॉलर है, यूरो है, एन है, युआन है एंड पाउंड है। ये पांच करेंसी जिसमें एसडीआर के रूप में जारी करता आईएमएफ। तो इसमें यूरोपियन कंट्रीज में क्रोएशिया जो अभी हाल ही में यूरो को अपने मुद्रा के रूप में इसे स्वीकार किया है, कौन सा कंट्री है? क्रोएशिया, ठीक है, याद रखेंगे। तो वन का ऑप्शन ये सही है। अगला क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है, तो जल्दी से आप लोग जवाब देंगे। Sheila Tiwari ji good evening, Priyanka Kumari ji good evening and welcome to this session, Roshan Kumar good morning, भैया गुड इवनिंग चलता हो, अरे गुड मॉर्निंग चलता का गुड इवनिंग हो गई बा। चलो यहाँ देखिए, वित्त मंत्रालय के तहत कौन सा विभाग छोटी बचत योजनाओं पर दरों में बदलाव की सूचना देता है?
Which department under the Ministry of Finance notifies changing the rates of small saving schemes? सबसे पहली बात है कि लघु बचत योजनाओं के बारे में जानना बहुत जरूरी है। लघु बचत योजनाओं को हम क्या कहते हैं, जैसे सुकन्या समृद्धि अकाउंट जो होता है, आपने देखा है ना, ये गर्ल्स के नाम पर जो अकाउंट ओपन किया जाता है सुकन्या समृद्धि अकाउंट, ये होता है। उसके बाद किसान विकास पत्र, पेंशन जो पीएफ होता है, प्रोविडेंट फंड्स होते हैं, तो ये तमाम प्रकार के जो स्कीम्स है, एनएससी नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स, ये स्मॉल सेविंग स्कीम्स में आता है। तो कौन सा विभाग वित्त मंत्रालय का, ये जो विभाग दिया हुआ है ना वित्त मंत्रालय का है, कौन सा विभाग बचत योजनाओं में दरों का बदलाव की सूचना करती है? तो देखिए, आपसे कोई सवाल ना बने तो परेशान नहीं होना, ये हम सीखना है। करंट के सवाल है, हो सकता है आपकी जानकारी ना हो इससे जुड़ा हुआ, तो हम बताएंगे, आप सीख जाओगे, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके एग्जाम्स के लिए। Shubhangi Parashar ji good evening, Shreya Srivastava good evening. तो आइए, आप सभी लोग जुड़ गए हैं। यहाँ देखिए, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, आर्थिक मामलों का विभाग होता है, वित्त मंत्रालय का विभाग है। ये कौन सा मंत्रालय का विभाग है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का विभाग है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। करंट के सवाल में थोड़ा दिक्कत लगेगा, लेकिन सीखते जाइए, क्योंकि करंट का तो आपने हो सकता है नहीं पढ़ा हो, इसलिए नहीं बन रहा है। तो यहाँ पर करंट भी आपको तैयार हो जाएगा। तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, आर्थिक मामलों का विभाग, कौन से मंत्रालय का विभाग है? वित्त मंत्रालय का विभाग है। और वित्त मंत्रालय के विभाग के द्वारा ये तय किया जाता है कि कितना इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा सरकारी बचत योजनाओं में, क्योंकि ये पैसा सरकार के पास जाता है तो सरकार इसके रेट्स को डिसाइड करती है। देखिए, हाल सरकार के सरकार ने हाल ही में जनवरी मार्च तिमाही के लिए वरिष्ठ नागरिक बचत योजना सहित कई छोटी बचत योजनाओं पर ब्याज दरों में वृद्धि की है। जैसे पीपीएफ जो होता है ना, public provident fund, public provident fund पर 7.1% का 10% का इंटरेस्ट है, और सुकन्या समृद्धि अकाउंट पर 7.6% इंटरेस्ट है। सुकन्या समृद्धि अकाउंट पर अभी ब्याज दर कितना है? 7.6% है। ठीक है, प्रकाश कुमार यादव जी गुड इवनिंग। तो अगला क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, थर्ड क्वेश्चन। आप लोग, मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोग ही आंसर करिए, उसके बाद ही मैं एक्सप्लेन करूं। थोड़ा बहुत आपको भी देखिए गलत बनेगा लेकिन सही होगा फिर, ठीक है। एंड कोमल यादव जी कह रही हैं हिंदी इंग्लिश रीजनिंग जीके शुरू हो गई हैं, तो यही तो क्लासेस हैं कोमल, आपकी कौन सी क्लासेस हैं बताइए? यही तो क्लासेस हैं जो वाईटी पे सेशंस चल रहे हैं, ये सारे सब्जेक्ट्स ही तो हैं आपके बीएड एंट्रेंस के लिए। आपने देखा है उसके पूरे सिलेबस को देखिए।
बिल्कुल हो जाएगा मंजेश सिंह जी, क्योंकि उसका ड्यूरेशन ज़्यादा रहेगा और बिल्कुल हो जाएगा, आप चिंता बिल्कुल ही ना करें, बिल्कुल ही हो जाएगा। आप यहाँ देखते हैं ना कि एक घंटे में हम कितना कराते हैं, तो आप समझ रहे हैं ना कि अगर पाँच छः घंटे की क्लासेस हो सात तो कितना ज़्यादा होगा, ठीक है। और टू द पॉइंट होगा तो आपको दिक्कत भी नहीं आएगी। आपको हर इंपॉर्टेंट टॉपिक का जो ब्रीफिंग किया जाएगा आपके एग्ज़ाम के लेवल का ही करा दिया जाएगा, ताकि आपका पूरा ही ठीक ढंग से हो जाएगा। बिल्कुल कोमल, सब होगा, वन बाई वन होगा, आपको जो मिल रहा है वो करते जाइए, वो सारी चीज़ भी मिलेंगे, ठीक है। बिल्कुल प्लेलिस्ट बनवा दूंगा चांदनी। चलिए यहाँ पर देखिए रेलवे बोर्ड के अभी फोकस करिए, दो घंटे तक हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न का संग्रह हमने किया है, जो आप लोगों को मैंने पहले ही बताया था कि कल सेशन नहीं हुआ था, आज हो रहा है। दो घंटा हमने दिया कि दो घंटे में हम लोग बहुत सारे प्रश्न करेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। देखिए अभी जो आप लोग पढ़ रहे हो ये 20-25 मार्क्स का कवरेज का पूरा एरिया है, जो जो मैं आपको करा रहा हूँ 20 से 25 मार्क्स के यहाँ से कवरेज मिलेंगे आपको, ठीक है। मैंने कहा कि करंट की भूमिका, फिर पॉलिटी की, इकोनॉमी, स्टैटिक जीके की भूमिका बहुत बड़ी है, ठीक है। एंड यहाँ देखिए who has been appointed as the new chairman and CEO of railway board. Railway board के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी पदाधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एन के सिंह, सुमन बेरी, ओम बिरला, अनिल कुमार लाहोती। बताइए क्या होगा आंसर? कोमल गुप्ता जी बिल्कुल आइए, स्वागत है आपका। बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं कौन सा सब्जेक्ट कब होगा, जो सब्जेक्ट्स चल रहे हैं उसको करिए, और ऑलमोस्ट तो चल ही रहा है आपका, जो भी है वो अपने आप एक दो दिन में ऐड ऑन हो जाएगा, ठीक है, ऐड ऑन हो जाएगा एक दो दिन में, चिंता मत करिए। पहले तो ये भी रिसोर्स नहीं था, हम लोगों ने इस चीज़ को समझा, क्योंकि मैं बिहार से आता हूँ, हमें पता है बिहार में बीएड के आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, स्कोप है टीचिंग एग्जाम्स के। ये आपकी तैयारी आगे भी हेल्प करने वाला है आपके। मैं आपको बता दूं कि it it is going to help in TET exams also, C TET, B TET जो भी होता है, एस टी ई टी होता है, तमाम एग्जाम्स में आप अगर तैयारी कर रहे हैं, आप इस लेवल को अगर समझ जाएं तो बहुत हेल्प होने वाला है। और आप भी एक्टिव हो जाइएगा ना। सबसे बड़ी बात है कि आपके अंदर भी बहुत एनर्जी है, बहुत ताकत है, बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन आपका ब्रेन खुलना भी चाहिए, आपकी डायरेक्शन उस दिशा में, मतलब आप काम करना शुरू कर देंगे क्योंकि क्लासेस शुरू हो गई, ठीक है। यहाँ देखिए प्रियंका जी नमस्कार। आपसे पूछा गया है, इसका जवाब होगा अनिल कुमार लाहौती जो है रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, आपके सामने जो नाम है थोड़ा सा पेशेंस रखिए, मैं हर चीज़ को एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पर एन के सिंह है, ये पंद्रहवीं वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। अगर आपसे आपसे सवाल पूछा जाए कि वित्त आयोग के अध्यक्ष अभी कौन है, तो आप आंसर करिएगा फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। वित्त आयोग पता है आपको क्या होता है? एक फाइनेंस कमीशन राष्ट्रपति के द्वारा गठित आयोग होता है कि केंद्र सरकार और राज्यों के बीच में टैक्स का बंटवारा कैसे होगा, इसको लेकर के सुझाव देने का काम करता है वित्त आयोग। इसका प्रावधान आर्टिकल 280 में है। इसका प्रावधान कि, किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 280। वित्त आयोग का गठन कौन करता है? फॉर्मेशन तो प्रेसिडेंट करते हैं। वित्त आयोग का फॉर्मेशन कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। यहाँ सुमन बेरी है, सुमन बेरी है vice chairman of vice chairman of NITI Aayog. मैंने कभी बताया होगा नीति आयोग भारत का थिंक टैंक है। नीति आयोग तो नाम सुना ही होगा। तो नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन है? सुमन बेरी है। ओम बिरला कौन है? ओम बिरला लोकसभा के अध्यक्ष है। तो आपसे अगर सवाल पूछ लिया जाए कि लोग, क्योंकि ये आपके लेवल का सारा सवाल है, आप कभी मत सोचिएगा कि ये आसान है ये मुश्किल है, यही लेवल है। हमने सारे प्रीवियस ईयर्स पेपर को प्रॉपरली देखा है, तभी मैं ये बात कर रहा हूँ। और इसलिए कह रहा हूँ कि ध्यान दीजिएगा क्लास के ऊपर बाखूबी। यहाँ पर हर एक पॉइंट से क्वेश्चन निकल करके आया। क्वेश्चन तो हमने एक ही पूछा कि रेलवे बोर्ड, और वो भी करंट का, तो करंट के साथ साथ आपका स्टैटिक पार्ट भी, जनरल नॉलेज का पार्ट भी इंप्रूव हुआ। एन के सिंह वित्त वित्त आयोग मतलब फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन हैं, सुमन बेरी नीति आयोग की वाइस चेयरमैन है और ओम बिरला लोकसभा स्पीकर है। अनिल कुमार लाहौती कौन बने हैं? रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। और इससे पहले कौन थे? विनय कुमार सक्सेना के जगह पर, विनय कुमार सक्सेना की जगह पर ये रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष बने हैं। तो ये सारा पॉइंट क्लियर हो गया, बताइए मुझे। ठीक है, लोकसभा स्पीकर होता है, नॉट प्रेसिडेंट. अगला क्वेश्चन क्या है? ब्राजील के उनतालीसवें थर्टी नाइन्थ राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? ठीक है, थर्टी नाइन्थ प्रेसिडेंट ऑफ, देखिए करंट में भी क्या होता है ना कि आपके आपके एग्जाम्स में अगर आप चार पांच महीने की कवर कर ले तो हो जाएगा। हमने कवर करना शुरू किया है कि फरवरी महीने के ये सारे न्यूज़ हैं, इसके इसमें कुछ जनवरी महीने के हैं, तो जनवरी से फरवरी का करंट का क्वेश्चन मैं लाया हूं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। और उससे ठीक उसके उसके पहले इसके बाद जो क्लास होगा उसमें हम नवंबर दिसंबर का कवर करेंगे। ठीक है, तो ब्राजील के थर्टी नाइन्थ प्रेसिडेंट के रूप में किसने शपथ ली है बताइए?
लूला दा सिल्वा, ठीक है, लूला दा सिल्वा, ऑप्शन बी क्या है? सही जवाब है। इससे पहले कौन थे? जैर बोल्सोनारो थे। दो टर्म ब्राजील के राष्ट्रपति के रूप में जैर बोल्सोनारो रहे, तीसरे टर्म में हार गए। तीसरे टर्म में कौन बना है? लूला दा सिल्वा। ब्रिक्स के अंदर ब्राजील आता है, ब्रिक्स कंट्री आप जानते हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया इसका ब्रिक्स का सदस्य है। तो लूला दा सिल्वा अपॉइंट हुए हैं उनतालीसवें राष्ट्रपति के रूप में। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, पीएम मोदी ने किस शहर में 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस, इंडियन साइंस कांग्रेस, ठीक है, 108th इंडियन साइंस कांग्रेस को कहां उद्घाटन किया गया, बताइए। करंट से आशीष कुमार जी 12 क्वेश्चंस रहेंगे। आप जैसे मैंने क्लास शुरू किया प्रारंभ में ही इस बात को क्लियर कर दिया कि करंट से 40 क्वेश्चंस जीके जीएस से रहेंगे, मतलब जनरल अवेयरनेस के, तो 40 में से 12 क्वेश्चंस करंट के रहेंगे, 12 से ज़्यादा हो सकता है, कम नहीं होगा, और वो रहेगा 6 मंथ्स का। और हमारा कंपाइलेशन इस तरीके से है कि यहाँ पर आप देख पाएंगे, क्वेश्चन देख करके आपको अंदाजा लगेगा कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। यहां देखिए आपसे पूछा गया है कि पीएम मोदी ने इंडियन साइंस कांग्रेस 108वां संस्करण जो है इसका कहां पे इनॉग्रेट किया? नागपुर में इनॉग्रेट किया, याद रखेंगे ऑप्शन ए नागपुर। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए इस पे, कहीं भी दिमाग मत भटकाइए भैया, ध्यान एकदम देना है और बहुत बेहतरीन सवालों का संकलन है। दो घंटा कर लीजिए, उसके बाद 11 बजे के बाद आप थोड़ा सा आराम करते रहिएगा। पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मैं अपलोड करवा दूंगा क्लास के बाद, जहां से आप पीडीएफ देख सकते हैं। 108th Indian Science Congress ISC held at RTM Nagpur University में, ठीक है, नागपुर विश्वविद्यालय में इसको आयोजित किया गया 3 से 7 जनवरी के बीच में। हमने आते ही कहा कि जनवरी फरवरी हम कवर कर देंगे आज। उसके बाद क्या है, भारत के चुनाव आयोग द्वारा बिहार के लिए स्टेट आइकन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जल्दी से आंसर कर दीजिए। Who has been appointed as the state icon for Bihar by the Election Commission of India? चुनाव आयोग के द्वारा स्टेट आइकन नियुक्त किसे किया गया? शत्रुघ्न सिन्हा, मनोज बाजपेयी, मैथिली ठाकुर, पवन सिंह। प्रियंका जल्दी होगा, चिंता मत करिए आप, मैंने बताया ऑलरेडी कि सारी चीज हो जाएंगे ना, जो बचे होंगे सब स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप सभी लोग जुड़ गए हैं तो सेशन को एक बार शेयर जरूर कर दीजिए ग्रुप्स में। ऐसा तो होगा नहीं कि आपके साथ और लोग प्रिपरेशन नहीं करते होंगे, उनको इस बात की जानकारी नहीं लगी होगी, तो जानकारी देना आपका दायित्व तो है। जैसे मेरा दायित्व तो है कि हमने आपकी रिक्वायरमेंट को समझा, हम लोगों ने क्लास शुरू कर दिया और पूरी टीम जो है काम कर रही है आप लोगों के लिए, तो आप लोग भी इसको, इस जानकारी को स्प्रेड करिए, इसको शेयर कर दीजिए। जो भी आपके पास व्हाट्सएप पे ग्रुप्स हैं, जो भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स हैं, उन हर जगहों पर आप इसको स्प्रेड कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है।
देखिए यहाँ पर मैथिली ठाकुर, मैथिली ठाकुर के बारे में आप लोग अवगत होंगे, परिचय की मोहताज नहीं है ये। और बिहार के लोक गायन में इनकी सिंगर हैं और बिहार के मिथिलांचल क्षेत्र से मधुबनी से आते हैं, ठीक है, बिल्कुल। तो यहाँ पर देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इन्हें स्टेट आइकन के रूप में सिलेक्ट किया है, याद रखिए मैथिली ठाकुर। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि who is the first female officer to be appointed in the Siachen battlefield. Siachen युद्ध क्षेत्र में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? सेना की पहली महिला अधिकारी कौन है? ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। सियाचिन युद्ध क्षेत्र में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? अब आंसर कर दीजिए, इतने लोग सेशन देख रहे हैं, आप लोग आंसर करिए, क्या होगा आंसर? गलत सही आंसर करिए, तभी तो एग्जाम में याद आएगा कि नहीं हमने गलत किया था, सर ने बताया था, सही हुआ था। शिवा चौहान, शिवा चौहान को एक महीने की बहुत भीषण ट्रेनिंग दी गई है और उसके बाद इनको यहाँ डिप्लॉय किया गया है। सियाचिन ऑपरेशनल रूप से तैनात होने वाली सियाचिन में पहली महिला अधिकारी बनी है कैप्टन शिवा चौहान। ठीक है, कैप्टन शिवा चौहान दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में ऑपरेशनल रूप से तैनात होने वाली प्रथम महिला, यहाँ भारतीय सेना की फायर एंड फ्यूरी कोर की है, ये फायर एंड फ्यूरी कोर की ये अधिकारी हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है as per the CMIE, CMIE क्या है? Centre for monitoring Indian economy. CMIE की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य ने दिसंबर 2022 में सबसे अधिक बेरोजगारी दर दर्ज की है? सबसे अधिक बेरोजगारी दर दिसंबर 2022 में सीएमआई की रिपोर्ट के मुताबिक किस स्टेट का है? बिहार, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। यह है हरियाणा का। ठीक है, हरियाणा का। देखिए centre for monitoring Indian economy एक के अध्ययन के अनुसार दिसंबर 2022 में भारत की बेरोजगारी, देखिए भारत की बेरोजगारी जो है 8.3 प्रतिशत सोलह महीने के उच्च स्तर पर पहुंच चुकी है। और जिस राज्य में सबसे अधिक बेरोजगारी दर है हरियाणा में 37.4 प्रतिशत, इसके बाद राजस्थान में 28.5 प्रतिशत, दिल्ली में 20.8 प्रतिशत, ये टॉप के थ्री हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, किस देश में चीन के सहयोग से पोखरा क्षेत्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का उद्घाटन किया गया? कौन से देश में चीन के मदद से पोखरा क्षेत्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा PRIA Pokhara regional international airport का उद्घाटन हुआ है? बताइए। ये हुआ है।
चाइना के मदद से, ठीक है। और कौन सा एयरपोर्ट है? आप लोगों का क्या है अनुमान, बताइए आंसर क्या है, अनुमान क्या, आंसर ही बता दीजिए। पोखरा तो सुना ही आपने, पोखरा कहाँ पर है? नेपाल में है, तो ये नेपाल में। आंसर क्या हो जाएगा? Option C Nepal is right. अगला क्वेश्चन क्या है? प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति हैं? प्रवासी भारतीय दिवस आपको पता है कि 9 जनवरी को मनाया जाता है और इस बार सत्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस का जो आयोजन हुआ था इंदौर में हुआ था, ठीक है। ये भी याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन 2023 में कहां पर हुआ? सत्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस का इंदौर में। और इसमें प्रवासी भारतीय दिवस में सबसे पहली बात तो ये है कि प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित होने वाले जो मोहम्मद इरफान है, यही इसके चीफ गेस्ट भी थे, ठीक है। और ये गुयाना के प्रेसिडेंट है। कहाँ के? गुयाना के प्रेसिडेंट हैं। इन्हीं के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली गुयाना के नौवें राष्ट्रपति, सत्रहवें प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के 21 प्राप्तकर्ताओं में से एक हैं। 21 लोगों को प्रवासी भारतीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कितने लोगों को? 21 लोगों को भारतीय सम्मान पुरस्कार दिया गया, 21 में से एक ये भी है। और इस वर्ष ये आयोजित कहां पर हुआ था? इसमें मुख्य अतिथि कौन थे? भारतीय दिवस सम्मेलन के मुख्य अतिथि भी यही थे, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता है कि जब कोई कंट्री के प्रेसिडेंट या कोई महत्वपूर्ण इवेंट होता है तो उसके कैपिटल को भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो गुयाना का कैपिटल कहाँ पर है? जॉर्ज टाउन, ठीक है। गुयाना के कैपिटल राजधानी कहाँ पर है? जॉर्ज टाउन है, याद रखेंगे लास्ट लाइन में जॉर्ज टाउन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव अभी वर्तमान में भारतीय रेल मंत्री के साथ साथ सूचना प्रौद्योगिकी तथा दूरसंचार मंत्री भी हैं। तो union minister Ashwini Vaishnaw high speed 5G telecom service को कहां पर शुभारंभ किया है? किस राज्य में हाई स्पीड 5G दूरसंचार सेवाओं का शुभारंभ किया गया है? बताइए आंसर क्या होगा? ओडिशा में। Option C is right. Odisha के अंदर 5G telecom service को अश्विनी वैष्णव ने लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन क्या है? इसमें पूछा गया है कि पीएम मोदी ने 12 जनवरी 2023 को किस राज्य में छब किस राज्य में छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया?
ठीक है, in which state PM Modi inaugurated the twenty sixth national youth festival on January 12 2023। 12 जनवरी क्या होता है? नेशनल यूथ डे। 12 जनवरी राष्ट्रीय युवा दिवस, नेशनल यूथ डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, नेशनल यूथ डे। और आपसे क्या पूछा गया है? नेशनल यूथ फेस्टिवल 12 जनवरी 2023 को का उद्घाटन कहां पर किया गया? ठीक है, ये उद्घाटन हुआ कर्नाटका में। ठीक है, Karnataka is a right answer. यहां पर आप देखेंगे ऑन जनवरी 12 2023, 12 जनवरी 2023 प्रधानमंत्री मोदी ने 26वें राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रीय युवा महोत्सव, नॉट खेल, राष्ट्रीय युवा महोत्सव का शुभारंभ किया। और ये कार्यक्रम स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर उनके मूल्यों, शिक्षाओं, उपलब्धियों को सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। ठीक है, on the birth anniversary of Swami Vivekananda. Clear हो गया। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, पेटीएम बैंक के नए मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए, पेटीएम जो है फेमस तो है ही, तो करंट में ऐसे कंपनियों से भी सवाल पूछ लिया जाता है। पेटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? Pay through mobile, pay through mobile. Paytm की पेरेंट कंपनी जो है, पेटीएम की पेरेंट कंपनी है 197 कम्युनिकेशंस। 197 कम्युनिकेशंस जो है ये कंपनी का नाम है जिस कंपनी के अंदर में पेटीएम चलता है। तो पेटीएम, पेटीएम नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है, विजय शेखर शर्मा इसके फाउंडर हैं और ये बने हैं सुरिंदर चावला। सुरिंदर चावला अभी पेटीएम के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर 13 का ऑप्शन सी सही जवाब होगा। ठीक है, सुरिंदर चावला, याद रखिएगा। अगले प्रश्न पे हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर 14 क्या पूछा गया है, डीआरडीओ ने किस राज्य में कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी टू, पृथ्वी टू जो मिसाइल है इसका मारक क्षमता जो है रेंज, रेंज अगर आपसे पूछा जाए तो रेंज है 350 किलोमीटर और इस पे लोड कैपेसिटी जो होता है 500 केजी की लोड कैपेसिटी है। अब यहां पर पूछा गया है कि in which state DRDO carry out the successful test launch of the short range ballistic missile Prithvi 2। ठीक है, ठीक, ठीक है, पृथ्वी 2।
फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर तीस तक तो करंट रहेगा, उसके बाद बाकी सवाल आएंगे। और ये इसलिए क्योंकि आपको पता है कि इसको भी कवर अप करना है, पाँच छः महीने के ये भी कवर करने से हमारा जो है दस बारह क्वेश्चन यहाँ से आराम से बन जाएंगे। हमने उन्हीं प्रश्नों को यहाँ पर रखा है जो प्रश्न आप देख पा रहे हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सिलेक्टेड प्रश्न है, ऐसा नहीं है कि आपको कोई मोटी किताब पढ़ने की नीड है, ठीक है। तो डीआरडीओ का परीक्षण हुआ है, लॉन्चिंग हुआ है डीआरडीओ के द्वारा पृथ्वी मिसाइल को तैयार किया गया है। और डीआरडीओ ये कहाँ पर? उड़ीसा में, उड़ीसा में, ठीक है। और यहाँ देखिए डीआरडीओ क्या है, डीआरडीओ है defence research and development organisation. इसलिए मैं बता रहा हूं क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संस्थान 1958 में स्थापित हुआ था, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है डीआरडीओ, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर रक्षा मंत्रालय के अनुसार रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने ओडिशा के तट से दूर एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर से चांदीपुर से पृथ्वी टू मिसाइल का परीक्षण किया गया। चांदीपुर उड़ीसा याद रखना है। अगला क्वेश्चन क्या है? सीपीसीबी की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? 2022 का रिपोर्ट आया है हाल ही में सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा, ठीक है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board, central pollution control board के द्वारा ये रिपोर्ट आया है। सेंट्रल, देखिए करंट का सवाल जरूरी नहीं कि हर किसी से बने ही, ये सीख लेना है, याद कर लेना है, अच्छे सवाल जितने भी हैं। Central pollution control board, central pollution control board 1974 में स्थापित हुआ था न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। और तन्मय तन्मय कुमार जो हैं, तन्मय कुमार एक आईएएस अधिकारी हैं, आईएएस, अभी वर्तमान में सीपीसीबी के चेयरमैन हैं। इसके रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली जो है मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है। सीपीसीबी भारत के प्रदूषित शहर का जो रिपोर्ट निकाला उसमें दिल्ली जो है सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर है, ठीक है। CPCB central pollution control board है। सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की स्थापना हुई थी 1974 में न्यू दिल्ली में। तन्मय कुमार आईएएस अभी चेयरमैन है इसके। अगला क्वेश्चन है 2023 के लिए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का स्थान क्या है? What is the rank of India in the Henley passport index? Bharat का रैंक 2022 में भारत का रैंक था 87, ठीक है। अभी दो रैंक इंप्रूव किया है, ठीक है, दो रैंक इंप्रूव करके अभी ये किस पोजीशन पे है? 85 पोजीशन पे है, ठीक है। और।
अगला सवाल क्या है? विश्व बैंक की वैश्विक आर्थिक संभावना report, what is the expected economic growth of India in 2023-24? 2023-24 के लिए, 2023-24 के लिए भारत के आर्थिक विकास दर का अनुमान वर्ल्ड बैंक ने कितना लगाया है? ठीक है, वर्ल्ड बैंक ने कितना लगा? आई होप आप सभी लोग समझ पा रहे हैं। क्या स्पीड ज़्यादा है तो बताइए, मैं थोड़ा कम कर देता हूँ, थोड़ा स्लो कर देता हूँ, जैसा भी हो आप बताइए। मेरा प्रयास ये है कि इन सवालों में बहुत कुछ ज़्यादा है नहीं, जहाँ पर समझने का होता है वहाँ पर आपको पता ही है मैं उस चीज़ को थोड़ा ज़्यादा एलोबरेट करता हूँ। यहाँ पर एक करंट है, बस सीख लेना है, जान लेना है। एक बार भी अगर आपने देखा हो, आपके नज़रों से गुजरा हुआ है, तो आप एग्जाम में इसको आंसर कर पाएंगे। यहाँ पर देखेंगे विश्व बैंक ने जो 2023-24 के लिए अनुमानित विकास दर है, आर्थिक विकास दर, ये 6.6% है। अब मैं आपसे सवाल पूछूं कि 2022-23 जो ये फाइनेंशियल ईयर 31 मार्च को समाप्त होने वाला है, आर्थिक सर्वेक्षण में भारत का विकास दर क्या बताया गया है? 6.9%। तो भारत का आर्थिक विकास दर इस वर्ष 2022-23 मतलब 31 मार्च तक 6.9% है, जो आगे 6.6% रहेगा। क्लियर है? तो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल समझ गया। अगले क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन ये है कि मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? ये आंसर तो आप ही करिएगा ना, इस क्वेश्चन का जवाब तो दे पाएंगे आप लोग। मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? और आज संडे है फिर भी इतना संख्या कम कैसे? बस केवल आप ही लोग बीएड का पेपर देंगे और बाकी लोग जानकारी नहीं होगी, जानकारी का अभाव है। हमारे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको पता ही नहीं है कि क्लासेस चल भी रही हैं और वो भी बीएड स्पेसिफिक क्लास चल रही है। आप लोगों का थोड़ा सा कर्तव्य बनता है कि इसकी सूचना है ना दे दीजिएगा, जो भी आपके साथ तैयारी कर रहे होंगे बेचारे, सबका स्कोर ठीक ठाक आ जाएगा और अच्छी कॉलेजेस एडमिशन्स हो जाएंगी। आने वाले दिनों में टीचिंग की वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा रहना है, आपको पता ही है। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक ऑप्शन तो क्रिएट हो जाएगा ना जॉब के लिए। इतना बोलने पे भी कुछ लोग शेयर नहीं कर रहे होंगे, मुझे पता है, क्योंकि दुनिया जो है ना, दुनिया है स्वार्थ स्वार्थी हो चुकी है। <laughs> Sir we are motivated. Okay Ibrar Sheikh ji, आज मेरा फर्स्ट क्लास है, फर्स्ट क्लास है तो आप कल डेली 9 बजे जुड़ जाइएगा। कल डेली 9 बजे जुड़िए, 9 से 10 आपका जो है ना जनरल नॉलेज बहुत इम्प्रूव हो जाएगा, आप अगर 10 क्लास भी कर लेते हैं ठीक से तो।
यहां देखिए मिस यूनिवर्स 2023 बताया किसी ने, जवाब दिया कि नहीं दिया? ओके, आर बोनी गैब्रियल ये यूएसए की रहने वाली हैं, इनको इस बार 2023 का मिस यूनिवर्स का खिताब मिला है। भारत की तरफ से दिविता राय थी जो 16वीं पोजीशन पर हासिल की हैं, मतलब 16 के आगे ये जगह नहीं बना पाई। तो लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी याद रहना है कि इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने वाली भारतीय कौन थी, अगर प्रश्न आता है तो आप आंसर कर पाएंगे कौन, दिविता राय भारत की तरफ से पार्टिसिपेट की थी। समझ गए आप लोग। यहां पर आप देखेंगे R Bonnie Gabriel the US was crowned Miss Universe 2023 जनवरी 15 2023 को, और Divita Rai of India who finished in the top 16, ये टॉप 16 में रही। अगला क्वेश्चन क्या है, किस संस्था ने ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी की? Rural health statistics report, rural health statistics report जो जारी किया गया है किस संस्था के द्वारा जारी किया गया है, ये आपको आंसर करना है। प्रियंका कुमारी जी क्या करिए सर, आप अच्छा पढ़ाते हो। प्रियंका जी शुक्रिया आपका। आशुतोष का फर्स्ट क्लास है भैया, फर्स्ट है तो आज से लगातार हो जाइए, और दो तीन क्लास मिस हुआ है उसको भी जरूर देख लीजिए। देखिए ये रिपोर्ट जारी किया गया है ministry of health and family welfare के द्वारा। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा ये बताया गया है कि हमारे ग्रामीण क्षेत्रों के स्वास्थ्य केंद्रों पर 80% से ज़्यादा डॉक्टरों की अभाव है। मतलब छोटे मोटे सर्जरी के लिए भी डॉक्टर नहीं है, मतलब सर्जन्स का और बच्चों के डॉक्टर का खास 80% से ज़्यादा डॉक्टरों का अभाव है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि भारत के डेप्यूटी एनएसए के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। एनएसए का मतलब क्या होता है, national security adviser. National security adviser का मतलब होता है राष्ट्रीय राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अभी वर्तमान में है, उनका नाम है अजीत डोभाल। अजीत डोभाल जी भारत के सुरक्षा सलाहकार हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। आप ध्यान दीजिएगा प्रश्न में क्या पूछा गया, इनके इनके नीचे वाला पद जो है डेप्यूटी एनएसए पूछा गया है, मतलब उप, आपसे क्या पूछा गया है, उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में अभी नियुक्त हुए हैं पंकज कुमार सिंह। ऑप्शन बी सही है। पंकज कुमार सिंह ना बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल थे।
बीएसएफ पैरामिलिट्री फोर्स है जो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। आपको पता है कि भारत में पैरामिलिट्री फोर्स किसे कहा जाता है? पैरामिलिट्री फोर्स है जैसे सीआईएसएफ है, एसएसबी है, आईटीबीपी है, ठीक है, बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, ये सब पैरामिलिट्री फोर्सेस है जो गृह मंत्रालय मतलब होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत, जिसके मिनिस्टर अमित शाह जी हैं, इसके अंतर्गत काम करता है। ठीक है, तो बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल थे पंकज कुमार सिंह, उनको भारत का राष्ट्रीय उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, आप कहिएगा सर गृह मंत्रालय का काम क्या है? यह हमारे देश के आंतरिक सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है। आंतरिक मतलब देश के डोमेस्टिक के अंतर्गत आ, ये जो जिम्मेदार है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि विश्व बैंक प्रमुख के पद के लिए अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडेन के द्वारा किसे नामित किया गया है? आपको मैं बता दूं कि वर्ल्ड बैंक, जो विश्व बैंक, आपने नाम तो सुना ही होगा, अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में है। तो ये विश्व बैंक जो है, विश्व बैंक के अभी वर्तमान में वर्ल्ड बैंक के जो प्रेसिडेंट है, ठीक है, वर्ल्ड बैंक की जो प्रेसिडेंट है अभी वर्तमान में, उनका नाम क्या है? प्रेजेंट में, प्रेजेंट में वर्ल्ड बैंक विश्व बैंक के प्रेसिडेंट का नाम है डेविड मालपास। डेविड मालपास विश्व बैंक के अभी वर्तमान में प्रेसिडेंट डेविड मालपास हैं, लेकिन ये रिटायर कर जाएंगे जून में और इसलिए अगले विश्व बैंक प्रमुख को नॉमिनेट किया जा चुका है और वो होंगे अजय बंगा। अजय बंगा भारतीय मूल के, मतलब अमेरिकी नागरिक हैं, बट भारतीय मूल के हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि पहले ये जो अपना डेबिट कार्ड आप यूज़ करते हो ना, डेबिट कार्ड, देखिए अजय अजय पाल सिंह बंगा जो है Indian American born Pune Maharashtra से ये बिलोंग करते हैं। और मास्टर कार्ड जो आप एटीएम कार्ड यूज़ करते हो ना, मास्टर कार्ड लिखा रहता है, उस कंपनी में ये पहले क्या थे, इसके सीईओ थे। और करंट प्रेसिडेंट डेविड मालपास कब रिटायर होंगे? जून 2023 में रिटायर होंगे, याद रहेगा आपको। अगला सवाल आपसे पूछा गया है कि भारत की अध्यक्षता में पहली जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की बैठक किस शहर में आयोजित की जाएगी? ये आपसे पूछा गया है कि भारत की अध्यक्षता में पहली जी ट्वेंटी वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की बैठक किस शहर में आयोजित की जाएगी? ये आपसे प्रश्न पूछा गया है। भारत की अध्यक्षता में पहली जी ट्वेंटी वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। बताइए क्या होगा आंसर?
बिल्कुल सही जवाब बेंगलुरु। लेकिन फाइनल ध्यान रखिए, फाइनल जी ट्वेंटी का जो बैठक होगा ये दिल्ली में होगा, ठीक है। और जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस का जो थीम है ये है वसुधैव वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम इसका थीम है। और इसको इंग्लिश में हम कहते हैं one earth one family one future, ठीक है। One earth one family one future, वसुधैव कुटुंबकम। तो ये भारत ने जी ट्वेंटी का थीम रखा है। और जी ट्वेंटी का जो बैठक होगा, राष्ट्राध्यक्षों के प्रधानमंत्रियों की बैठक, ये दिल्ली में आयोजित होगा। 2022 में ये बैठक हुआ था बाली में। कहां पर हुआ था? बाली, इंडोनेशिया में 2022। रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर इस बार का थीम, पिछले बार का थीम था। अगला क्वेश्चन था, किस भारतीय अमेरिकी ने हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव 2024 के लिए अपनी उम्मीदवारी की घोषणा की है? मतलब जो यूएस में प्रेसिडेंस का प्रेसिडेंट का चुनाव 2024 में होगा, एक भारतीय ने भी अपनी उम्मीदवारी की घोषणा की है, ठीक है। आ, बताइए उनका क्या नाम है? न्यूज़ में अगर आपने देखा होगा कि किस भारतीय ने अपनी उम्मीदवारी की घोषणा की है यूएस में, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बताइए क्या होगा आंसर? विवेक रामास्वामी, ठीक है। विवेक रामास्वामी ने घोषणा की है कि वो अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव 2024 में कैंडिडेट होंगे। Indian American Vivek Ramaswamy has announced joining the race seeking candidacy for the Republican Party. ये उम्मीदवार होंगे रिपब्लिकन पार्टी से 2024 में अमेरिका के राष्ट्रपति के चुनाव में, विवेक रामास्वामी। अगला क्वेश्चन क्या है? दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर के रूप में चुना गया है? देखिए यहां पर दो बात ध्यान रखेंगे, फिल्म ऑफ द ईयर और बेस्ट फिल्म, ये दोनों अलग अलग अवार्ड है Dada Saheb Phalke international film festival में, ठीक है। ये ध्यानपूर्वक आपको समझना है कि फिल्म ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है।
Option C R R R. ठीक है, यहां पर आप देखेंगे मुंबई में दादा साहब फिल्म, देखिए यहां पर यह भी याद रखना है कि Dada Saheb Phalke international film festival 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई में हुआ। तो एक तो क्वेश्चन ये बन जाएगा आपका। दूसरा, यहाँ पर इस अवार्ड में विवेक अग्निहोत्री की जो फिल्म बनी थी द कश्मीर फाइल्स, आपको पता ही है काफ़ी विवाद में रहा कश्मीर फाइल्स, ये किसकी फिल्म थी? विवेक अग्निहोत्री की फिल्म थी। इसी अवार्ड शो में एस एस राजामौली द्वारा निर्देशित आर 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 फिल्म के लिए रन बेस्ट एक्टर अवार्ड से नवाजा गया। इसके अलावा इस अवार्ड शो में फिल्म आर आर आर, ये ध्यान दीजिए, आर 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 को फिल्म ऑफ द ईयर के लिए चुना गया। गंगूबाई काठियावाड़ी में शानदार अभिनय के लिए आलिया भट्ट को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया और सर्वश्रेष्ठ प्रॉमिसिंग अभिनेता का पुरस्कार सुपरहिट फिल्म कंटारा के अभिनेता ऋषभ शेट्टी को दिया गया। ये ऑल अबाउट है, इसका जो है पीडीएफ आपको मैं शेयर करूंगा, वहां पर आप लोग पढ़ भी लेना, एक बार देख लेना। यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? उत्तर भारत, इस पे ऑलरेडी काम चल रहा है। ये बहुत बड़ा जो पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये सेटअप हो रहा है। किस स्टेट में हो रहा है, ये आंसर करना है। हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड। हरियाणा के, देखिए हरियाणा में भी एक गोरखपुर नाम का जगह है, हरियाणा में भी एक गोरखपुर नाम का जगह है जो फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। हरियाणा के फतेहाबाद फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। तो यहाँ पर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा है वो हरियाणा में, और उसका नाम क्या है उसको आप देखेंगे। परमाणु ऊर्जा विभाग के अनुसार गोरखपुर हरियाणा अणु विद्युत परियोजना इसका नाम है। गोरखपुर हरियाणा अणु विद्युत परियोजना, ये परियोजना बीस हजार पाँच सौ चौरानवे करोड़ की परियोजना है। बीस हजार पाँच सौ चौरानवे करोड़ की परियोजना है, याद रखिए। इस परियोजना पर अब तक चार हजार नौ सौ छह करोड़, मतलब लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए ऑलरेडी खर्च किया जा चुका है। ठीक है, पाँच हजार करोड़ रुपए ऑलरेडी खर्च किया जा चुका है। परियोजना है बीस हजार पाँच सौ चौरानवे करोड़ का। ठीक है, क्लियर है यहां तक। अगला क्वेश्चन क्या है, यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया है? UNICEF India as its national ambassador, national ambassador के रूप में यूनिसेफ ने किसे सेलेक्ट किया है? आपको मैं बता दूं यूनिसेफ है क्या। बेसिकली यूनिसेफ एक फंड है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत क्रिएट किया गया था कि दुनिया के वैसे देश जो वर्ल्ड वार में प्रभावित हुए थे वहां के बच्चों के लिए, उनके बच्चों के देखभाल के लिए उस पैसे का प्रयोग किया जाएगा, मतलब वेलफेयर के लिए, कल्याण में खर्च होगा, फॉर द चिल्ड्रंस वेलफेयर, समझ रहे हैं ना, बच्चों के कल्याण के लिए। बाद में क्या हुआ कि बाद में यूएन तो काम कर ही रहा, तो यूनिसेफ भी आगे काम करता रहा कि दुनिया के वैसे कंट्री में जहां पर बच्चे, जहां पर मैल अंडर न्यूट्रिशन चाइल्ड है, जहां पर कुपोषित बच्चों की संख्या है, बीमार बच्चों की संख्या है, ये तमाम चीज़ जहां पर है, तो उसकी जानकारी जो है यूनिसेफ को रहता है, डेटा पूरा उसके पास, यूनिसेफ उसके लिए काम करता है। इसलिए इसका नाम जो है United Nations International Children's Emergency Fund है। क्या है? United Nations International Children's Emergency Fund इसका नाम है यूनिसेफ का। और आयुष्मान खुराना को नेशनल एम्बेसडर इसने नियुक्त किया है। यूनिसेफ का फुल फॉर्म होता है United Nations Children's Emergency Fund, ठीक है। यूनिसेफ का गठन हुआ था 11 दिसंबर 1946 को, ठीक है, 11 दिसंबर 1946 को न्यूयॉर्क में। याद रखिएगा, ये भी सवाल आ सकता है, ठीक है। और अगला सवाल, अगला प्रश्न आपके सामने है कि किस राज्य में भारत उज्बेकिस्तान द्विवार्षिक सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास डस्टलिक 2023, तो डस्टलिक 2023 जो आपसे पूछा जाए कि डस्टलिक 2023 इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच जो मिलिट्री एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज है किसके किसके बीच में? India and Uzbekistan. उज्बेकिस्तान का कैपिटल है बाकू, ठीक है, उज्बेकिस्तान का कैपिटल है बाकू, जो एससीओ का मेंबर है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य है, ठीक है। आपसे पूछा गया है कि डस्टलिक 2023 कहां पर ऑर्गेनाइज हुआ, तो आंसर होगा उत्तराखंड में ऑर्गेनाइज हुआ। एससीओ में बता दूं, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत भारत पाकिस्तान के साथ साथ किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सारे कंट्री जो है ना एससीओ के मेंबर है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? Who has taken oath as the Chief Justice of Jammu and Kashmir and Ladakh High Court? ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, जल्दी से आंसर कर दीजिए।
एवरीडे क्लासेस जो होंगी आपकी 9 से 10 होंगी। आज दो घंटे का रहेगा क्योंकि आज संडे है, संडे को मैराथन सेशन चलता है, लेकिन डेली आप हमारी क्लास के साथ Bihar BEd common entrance exams के लिए आप 9 बजे से 10 बजे, मतलब रात में 9 PM to 9 PM to 10 PM आप जुड़ सकते हैं रात में, ठीक है। डेली 9 से 10 रात में बिहार बीएड की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और बाकी जिन बच्चों को क्रैश कोर्स में ज्वाइन करना है, क्रैश कोर्स में ये आपको पता है कि अड्डा 24/7 ऐप पर जाकर के आप बिहार बीएड सीईटी सर्च करिएगा तो वहाँ पर आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। मैं प्रक्रिया बताऊंगा, जो भी बैच ज्वाइन करेंगे क्रैश कोर्स आप लोग बने रहिएगा, मैं प्रक्रिया बताऊंगा कैसे ज्वाइन करना है, ठीक है। यहाँ देखिए, न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में ये अपॉइंट हुए हैं justice Nongmeikapam Kotiswar Singh, option A सही है। हाँ, यही बैच है जो बैच आपको यहाँ दिख रहा है, Bihar BEd common entrance test crash course 21 मार्च से शुरू होगा, ठीक है। और ये क्रैश कोर्स आपको जब आप एनरोल्ड करोगे उस एनरोलमेंट के टाइम आप इस कूपन कोड को, कूपन कोड का इस्तेमाल करके Y six four five, Y छः सौ पैंतालीस कूपन कोड का यूटिलाइज करके आपको ये मात्र सेवन हंड्रेड फोर, सात सौ चार रुपये में ये क्रैश कोर्स आपको मिल जाएगा। एक बुक भी ठीक से नहीं आता इसमें, और आप पूरा क्रैश कोर्स में पूरी टीम है, सभी सब्जेक्ट की टीम मिलकर के आपको ना सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तैयार करवा देंगी, जिससे आप 25-30% स्कोर एनहांस कर सकते हो। और जब 25-30% स्कोर एनहांस होगा, हाँ, तो आपको पता है कि बहुत फ़ायदा होगा आपको इससे, आपको अच्छी कॉलेजेस मिल जाएंगी, अच्छी स्कोर आ जाएंगी, तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें, और ऑलरेडी आप परिचित हैं, क्लासेस आपकी चल भी रही हैं, तो आपको पता ही है कि आपको किस तरीके से पढ़ाया जाएगा, ठीक है, क्लियर है। यहाँ देखिए, फिजी किस देश में आयोजित किया जा रहा है विश्व हिंदी सम्मेलन का 12वां संस्करण? ये फिजी में आयोजित किया जा रहा है। ऑप्शन ए क्या है? बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्या है, भारत और फ्रांस के बीच नौसैनिक अभ्यास के 21वें संस्करण का क्या नाम है? आप बताइए, what is the name of twenty first edition of naval exercise. देखिए, जो हमारे नौसैनिक अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में हो रहा है उसका क्या नाम है? वरुणा। ऑप्शन बी क्या है? सही जवाब है वरुणा।
वरुणा यहां पर आप समझिए, वरुणा भारत और फ्रांस के बीच नौसैनिक अभ्यास के 21वें संस्करण का नाम है। अगला क्वेश्चन क्या है, विश्व आर्थिक मंच 2023 का क्या विषय विषय क्या है? विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, आपको मैं बता दूं world economic forum, world economic forum का जो हेडक्वार्टर है ये है कोलोगनी में। कोलोगनी जेनेवा के पास है और जेनेवा कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है, स्विट्जरलैंड में है। जेनेवा सुना होगा आपने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय भी यहीं पर है, ठीक है। तो इसका जो थीम रखा गया है, एक cooperation in the fragmented world, मतलब खंडित दुनिया में सहयोग, बटी हुई दुनिया में सहयोग, ये विषय रखा गया है। किसके द्वारा ये विषय रखा गया है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व आर्थिक मंच 2023 का विषय। आ, सबसे पहली बात, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है क्या, अगर आपको जानकारी ना हो, ये एक अंतर्राष्ट्रीय एनजीओ है जिसका काम है कि दुनिया में समस्याओं से कैसे उभरा जाए, इसको लेकर के दुनिया भर के राज राजनेता, अधिकारी, अर्थशास्त्री, शिक्षा जगत से, कंपनियों से, हर जगह के लोग इकट्ठा होकर के अपने अपने विचार को साझा करते हैं कि आने वाले दिन में किस प्रकार से हम आगे और बेटर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व आर्थिक मंच का जो वार्षिक बैठक होगा, ये वार्षिक बैठक आपको मैं बता दूं will be held under the topic cooperation in the fragmented world and will bring together the leaders from the every aspects. हर तरीके के यहाँ पर जैसे बिजनेस जगत से, सिविल सोसाइटी से, आ, दुनिया के समस्याओं से कैसे उभरा जाए, इसको लेकर के ये काम किया जाएगा। अगला यहाँ पर आपसे सवाल पूछा गया है कि वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी किसके द्वारा किया जाता है? Which institution has released the global risk report? Global risk report किसके द्वारा जारी किया जाता है, ये आपसे सवाल पूछा गया है। देखिए जो भी क्वेश्चंस हमने आज इंक्लूड किए हैं, आपको मैं बता दूं कि करीब दो महीने की हमने करंट अफेयर्स को इंक्लूड कर दिया है, जिससे कि आप बहुत बेहतरीन तरीके से आपकी तैयारी हो जाएगी और आपको श्योर एंड सर्टेन यहाँ से सवाल भी देखने को मिलेगा। मैं इसलिए ये बातें कर रहा हूँ क्योंकि I have already seen the previous year papers, उसको बेहतर तरीके से हमने कब देखा है, समझा है और लेवल को अंडरस्टैंड किया है। और प्रश्न, चूंकि अनुभव बहुत बड़ा है इस फील्ड में, तो हम लोगों को पता रहता है कि सवाल का क्या लेवल रहेगा और आपको प्रश्न देख के ही लग रहा होगा कि ये प्रश्न जो है बहुत सिलेक्टेड प्रश्न है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जो ये रिपोर्ट जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय कौन सा है? Which is the oldest high court in India? Bharat का सबसे पुराना हाई कोर्ट का आप नाम बताइए। ठीक है, अब यहां से आपके करंट के क्वेश्चंस आपने करीब करीब 32 कराए। मैंने बताया कि 12 सवाल करंट अफेयर्स के आपके एग्जाम में आएंगे, 12 क्वेश्चंस। तो छः महीने के मैं करंट बिल्कुल ऐसे करवा दूंगा जैसे कि आपको 12 सवाल में से चांसेस रहेंगे कि एक दो ही मिस होगा, वरना मिस नहीं होगा, क्योंकि सिलेक्टेड टू द पॉइंट जो सवाल दिख रहे हैं वो मैं करवा दूंगा। अब बाकी सवाल यहाँ पर देखिए, polity, economy portion, static portion आएगा। सबसे पुराना उच्च न्यायालय Bombay high court, Madras high court, Allahabad high court, Calcutta high court. मैं आपको बता दूं कि सबसे पुराना हाई कोर्ट है कलकत्ता हाई कोर्ट। सबसे पुराना भारत का हाई कोर्ट है कलकत्ता हाई कोर्ट। उसके बाद यहाँ देखिए, उसके बाद यहाँ बना बॉम्बे का और मद्रास का, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सबके बारे में आपको बता देना है कि बॉम्बे हाई कोर्ट 14 अगस्त अठारह सौ बासठ, तो तीन हाई कोर्ट बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता जो प्रेसिडेंसी था अठारह सौ बासठ में तीनों ही, ठीक है, तीनों ही आ, जो हाई कोर्ट है एक ही ईयर में स्थापित हुआ था, डेट का ही बस फर्क है। बट बॉम्बे हाई कोर्ट 14 अगस्त, मद्रास हाई कोर्ट 15 अगस्त और कलकत्ता हाई कोर्ट 1 जुलाई अठारह सौ बासठ। भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट है। भारत में टोटल हाई कोर्ट की संख्या है 25। भारत में टोटल हाई कोर्ट की संख्या है 25। आपको मैं बता दूं कि भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका का जो कॉन्सेप्ट है इसे हमने अडॉप्ट किया है अमेरिका से, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी, जहां पर सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय होता है। और आपको मैं बता दूं सुप्रीम कोर्ट की स्थापना, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, ये कब हुई थी? 28 जनवरी 1950 को। तो कभी भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, हाई कोर्ट की स्थापना इससे पहले हो चुकी थी, बहुत सारे हाई कोर्ट्स। तो 28 जनवरी 1950 को supreme court of India, supreme court of India Bharat के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में 28 जनवरी 1950, याद रहेगा, यह भी इंपॉर्टेंट है। यहां पर हाई कोर्ट्स अठारह सौ बासठ में तीन, इलाहाबाद हाई कोर्ट उत्तर प्रदेश का जो हाई कोर्ट है लखनऊ में इसका बेंच है, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट 17 मार्च अठारह सौ छियासठ को। अब चूंकि आपका पेपर बिहार से रिलेटेड है तो बिहार का पटना हाई कोर्ट भी पूछा जा सकता है। तो Patna high court, Patna high court का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ? 1916 में। 1916 के अंदर, 1916 में पटना हाई कोर्ट की स्थापना की गई। समझ गए आप लोग, याद रह गए तमाम चीजें। पटना हाई कोर्ट कब स्थापित हुआ? 1916 में स्थापित हुआ, ठीक है। तो हम लोग एक घंटा कंप्लीट करने वाले हैं, एक घंटा और क्लास चलेगा, बहुत सारा प्रश्न हम लोग करने वाले हैं और इसलिए सेशन को एक बार और शेयर कर दीजिए ताकि संख्या 200 पे पहुंच जाए। थोड़ा थोड़ा सा एफर्ट लगा दीजिएगा तो हो जाएगा। मैं इतना एफर्ट लगा रहा हूं, आप थोड़ा सा एफर्ट लगा के इसको 200 पे पहुंचा दीजिए, 200 पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके सामने, राज्य विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? आपको मैं बता दूं कि भारत के छह राज्यों के छह राज्यों में विधान परिषद है, मतलब बाइकैमरल लेजिस्लेचर, द्विसदनात्मक शासन व्यवस्था है, ठीक है, द्विसदनात्मक शासन व्यवस्था है आ, वहां पर विधायिका, द्विसदनीय विधायिका, जहां पर विधानसभा विधान परिषद भी है। छह राज्य कौन कौन से हैं? एक राज्य है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, उसके बाद कर्नाटका, साउथ में हो गया, उसके बाद आप देखेंगे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तेलंगाना और उसके बाद उत्तर प्रदेश एंड बिहार। तो ये उत्तर प्रदेश और बिहार, तो ये छह राज्य है जहां पर द्विसदनात्मक विधायिका है और यहां पर एक बटा छः सदस्यों को विधान परिषद के एक बटा छः सदस्यों को राज्यपाल नॉमिनेट करते हैं, मतलब उनका चुनाव नहीं होता है। ठीक है, क्लियर है। और अगर आपसे राज्यसभा में पूछा जाए तो राज्यसभा में बारह सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, ये परसों बताया था आपको। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया कि किस समिति ने सिफारिश की थी कि मतदान की न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। जो हम लोग वोट करते हैं तो वोटिंग राइट्स 18 साल पे मिलता है, तो 18 साल की वोटिंग राइट्स ये कौन से? प्रदीप कुमार के गांव में नेटवर्क की दिक्कत है। प्रदीप, बिहार के बहुत सारे गांव में नेटवर्क की समस्या है। आप नियर बाई ऐसा कोई प्लेस देख लीजिए जहां नेटवर्क रहता हो। मुझे पता है कि हमारे, क्योंकि मैं खुद बिहार से आता हूं, आपको पता है पश्चिम चंपारण जिला है मेरा भी, हमारे यहाँ भी बहुत सारे एरिया में ये दिक्कत है, पूरे बिहार में ही दिक्कत है। तो क्या करिएगा, इन सभी समस्याओं के बीच हम लोग का जो एफर्ट हो सकता है कि हम अपने जो राज्य के स्टूडेंट्स कितना हम लोग पढ़ा पाएँ, इसलिए बिहार अड्डा 24/7 लगातार प्रयासरत है। कोई भी कोर्स आता है तो हम लोग उसके लिए क्लासेस चलाते हैं, लेकिन नेटवर्क की समस्या है, इससे तो निजात पाने में थोड़ा वक्त लगेगा। बिजली की समस्या दूर हुई है लेकिन मोबाइल नेटवर्क की अभी भी समस्या है, इसलिए बच्चों को दिक्कत हो रहा है।
देखिए यहां पर तारकुंडे कमेटी के सिफारिश पर, तारकुंडे समिति के सिफारिश पर 21 वर्ष पहले वोटिंग राइट था 21 वर्ष, इसे घटाकर के 18 वर्ष किया गया। आप में से कितने लोग वोट देने के लायक बन चुके हैं बताइए? आप में से कितने लोग वोट देने के लायक बन सकते हैं? वोट नहीं चाहिए आपका, आप लोग लाइक शेयर तो करते नहीं हो, वोट क्या करोगे बताओ। यहां देखेंगे 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष किया गया तारकुंडे समिति के सिफारिश पर और इकसठवें संविधान संशोधन के आधार पर। इकसठवें संविधान संशोधन जो था, इकसठवें संविधान संशोधन 1988 के आधार पर 1989 में वोटिंग राइट को 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष किया गया। याद रखेंगे आप लोग, आपको क्या क्या याद रखना है? आपको याद रखना है कि वोटिंग राइट 21 से घटाकर 18 वर्ष किया गया था तारकुंडे कमेटी के सिफारिश पर। इनके दो सिफारिश थे, एक तो सिफारिश था कि वोट देने की आयु को 21 से घटाकर 18 कर दिया जाए। दूसरा इन्होंने कहा था कि चुनाव आयोग जो होता है ना, भारतीय चुनाव आयोग जो इलेक्शन कंडक्ट करता है, उसमें तीन सदस्य होने चाहिए, एक मुख्य चुनाव आयुक्त तथा दो अन्य आयुक्त। मुख्य चुनाव आयुक्त अभी राजीव कुमार हैं और दो अन्य आयुक्त कौन है, एक अनूप चंद्र पांडे हैं, एक अरुण गोयल है। तो तीन निर्वाचन आयुक्त चुनाव आयोग में होते हैं। और आपको मैं बता दूं, चुनाव आयोग को हम क्या लिखते हैं, ECI, election commission of India, Bharat का निर्वाचन आयोग, जिसका प्रावधान संविधान के आर्टिकल 324 में है। कहां पर है? 324 में है। और स्थापना कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 को। ये 25 जनवरी जो होता है ना, 25 जनवरी को ही राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी, क्योंकि 25 जनवरी 1950 को भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना, मतलब चुनाव आयोग की स्थापना की गई थी। और मुख्य मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है अभी? राजीव कुमार है। समझ में आ गया? ये सारे पॉइंट्स आपके क्वेश्चंस हो सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आयोग उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र राज्य संबंधों पर केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किया गया था? बताइए क्या होगा आंसर, फटाफट जल्दी से आंसर कर दीजिए। बताइए क्या होगा आंसर।
निम्नलिखित में से कौन सा आयोग 1983 में केंद्र राज्य संबंधों पर केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किया गया था? मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, मैं नाम नहीं ले रहा हूं, बट हर किसी का मेरा ध्यान है कि कौन क्या कैसे आंसर कर रहा है, ठीक है, इसलिए आंसर्स करते रहिए। यहां देखिए सरकारिया कमीशन, सरकारिया आयोग 1983, जस्टिस रंजीत सिंह सरकारिया सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश थे, उनकी अध्यक्षता में सरकारिया आयोग का गठन हुआ था। सरकारिया आयोग के सिफारिश पर ही यहां पर केंद्र राज्य संबंधों के लिए सरकारिया आयोग का गठन किया गया था भारत सरकार के द्वारा, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे दल बदल के आधार पर संसद और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों की अयोग्यता प्रदान की गई है। संविधान के संविधान में टोटल बारह अनुसूची हैं। आपको पता है संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? बारह शेड्यूल्स हैं, ट्वेल्व शेड्यूल्स। मूल संविधान में केवल एट शेड्यूल थे, इसमें चार शेड्यूल जो है संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया। पहला संविधान संशोधन के माध्यम से उन्नीस सौ इक्यावन के माध्यम से नाइन्थ शेड्यूल जोड़ा गया। दसवें संविधान संशोधन दस इसमें बावनवें संविधान संशोधन बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ बानवे के द्वारा बारहवीं अनुसूची जोड़ा गया। अब आप कहिएगा सर इतना क्यों बता रहे हैं आप? इतना इसलिए बता रहे हैं कि सब इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है? क्योंकि पहला संविधान संशोधन हुआ था, इसमें भूमि सुधार से जुड़ा हुआ है। पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, किससे जुड़ा हुआ है? भूमि सुधार से जुड़ा हुआ है। बावनवें संविधान संशोधन जो है ये हमारे दल बदल से जुड़ा हुआ है। तो ये दल बदल, ठीक है, दल बदल के आधार पर संसद और राज्य विधानसभा के सदस्यों की अयोग्यता जो है ये दसवीं अनुसूची में है। और ग्राम पंचायत से जुड़ा हुआ है तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जो पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया। पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया तिहत्तरवें संविधान संशोधन के मुताबिक। और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के मुताबिक हमारे शहरी निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, ठीक है, बारहवीं अनुसूची में जोड़ा गया। समझ गए आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में मौलिक कर्तव्यों को रखा गया है? फंडामेंटल ड्यूटीज, फंडामेंटल ड्यूटीज हमारे संविधान के किस आर्टिकल में है?
बताइए क्या होगा आंसर? बिल्कुल हेल्पफुल है शुभांगी पराशर जी, बिल्कुल हेल्पफुल है, बीएसएफसी के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ देखिए part four A, part four A article fifty one A के अंदर सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी, सरदार सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के सिफारिश पर फंडामेंटल ड्यूटीज को, मौलिक कर्तव्यों को संविधान के भाग चार ए आर्टिकल 51 ए में जोड़ा गया, ठीक है। और ये जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के मुताबिक। बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, लघु संविधान भी कहा जाता है, ठीक है, लघु संविधान कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि who among the following can establish an inter state council, अंतरराज्यीय परिषद की स्थापना कौन कर सकता है? बताइए जल्दी से। बिहार बीएड की क्रैश कोर्स की जानकारी मैं लास्ट में आप लोगों को दे दूंगा, इसलिए जो भी आप उससे इंटरेस्टेड हैं आप लोग बने रहेंगे, मैं उसके लिए बता दूंगा क्या आसान तरीका है और बिल्कुल आसान, बिल्कुल नॉमिनल चार्जेस रखा गया है ताकि हमारे सभी स्टूडेंट्स हैं वो कर पाएंगे। देखिए अंतर्राज्यीय परिषद आर्टिकल दो के आधार पर, 263 के आधार पर केंद्र राज्य संबंधों के लिए इंटर स्टेट काउंसिल का गठन जो है, अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है आर्टिकल दो के अंतर्गत दिए गए प्रावधानों के मुताबिक। समझ गए? आर्टिकल दो के प्रावधानों के मुताबिक राष्ट्रपति के द्वारा अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की जाती है जो केंद्र और राज्यों के संबंध को मजबूती प्रदान करने के लिए काम करता है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो इंटर स्टेट काउंसिल होता है इसका गठन 1990 में किया गया, 1990 में। और अगेन मैं उस बात को याद दिलाना चाहता हूं कि केंद्र राज्य संबंधों के लिए जो कमेटी सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा बनाई गई थी वो सरकारिया कमीशन था, सरकारिया आयोग का गठन था। सरकारिया आयोग के सिफारिश पर ही अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी 1990 में। तो आपसे प्रश्न पूछा जाए अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कब हुई, तो 1990। अंतर्राज्यीय परिषद का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? 263। अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कौन कर सकता है? राष्ट्रपति। अंतर्राज्यीय परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? चेयरमैन कौन होता है? तो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, भारत के प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा का पदेन सभापति होता है? पदेन सभापति, ex officio chairman of the council of states. Council of states is nothing but Rajya Sabha. तो मुझे बताएंगे कि राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होता है? बहुत आसान सवाल है, भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। श्री जगदीप धनखड़ जी अभी भारत के उपराष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारत का कौन सा अधिनियम भारत के संविधान के मुख्य स्रोतों में से एक था? जैसा आप लोगों ने बचपन से सुना होगा कि भारतीय संविधान जो है एक मिश्रण है, बहुत सारे संविधानों से भारत ये संविधान में बहुत सारी चीज़ों को अडॉप्ट किया गया, लेकिन एक सबसे बड़ा स्रोत भारतीय संविधान का है अंग्रेजों के समय में जो कानून बना था जिसके आधार पर देश की शासन चलाई जाती थी, उसका नाम था भारत सरकार अधिनियम 1935। क्या नाम था? भारत सरकार अधिनियम, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो ये संविधान का सबसे बड़ा स्रोत है। इनफैक्ट कि जब संविधान हमारा लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को और संविधान बनकर के तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो उससे पहले उस समय 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को 15 अनुच्छेदों को, जिसमें चुनाव का अनुच्छेद बहुत इंपॉर्टेंट है, नागरिकता से जुड़ा हुआ अनुच्छेद था, वो लागू किया गया। तो उससे उस पहले भारत सरकार अधिनियम के 1935 के आधार पर ही देश की शासन चलती थी। ठीक है, तो ऑप्शन सी सबसे बड़ा स्रोत है भारतीय संविधान में। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि who is the guardian of the fundamental rights. आपको पता है कि भारत के नागरिकों को जो मूल अधिकार प्राप्त है, ठीक है, मौलिक अधिकार या मूल अधिकार प्राप्त है, ये हमारे संविधान में मूल अधिकारों का कॉन्सेप्ट यूएसए से लिया गया है। कहां से लिया गया है? अमेरिका से इस विशेषता को भारतीय संविधान में अपनाया गया है। ठीक है, याद रहेगा, मूल अधिकार कहां से अपनाया गया है? ये अपनाया गया है अमेरिका से, और इसे भारत के संविधान के पार्ट थ्री में रखा गया है, भाग तीन में। अनुच्छेद कौन सा है? आर्टिकल 12 से 35। और भाग तीन को, संविधान के भाग तीन को मैग्ना कार्टा कहा जाता है, मैग्ना कार्टा। अब आप कहिएगा क्यों कहा जाता है? आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि संविधान के किस भाग को मैग्ना कार्टा कहा जाता है, Magna Carta of Indian Constitution. तो ये मूल अधिकार पार्ट तीन को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि मूल अधिकार जो है अधिकारों का संग्रह है, तो अधिकारों के संग्रह को ही मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ठीक है, मैग्ना कार्टा पहली बार सत्रह सौ नवासी में, पहली बार सत्रह सौ नवासी में अमेरिका के संविधान में इसको जगह दिया गया था और अमेरिका का संविधान सत्रह सौ नवासी में ही तैयार हुआ था, जो प्रथम लिखित संविधान था विश्व का, आप समझ रहे हैं ना। तो वहां से ही इस कॉन्सेप्ट को अपनाया गया है, इसलिए भाग तीन को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और मूल अधिकारों का संरक्षक न्यायपालिका है। आर्टिकल 32 जो मूल अधिकार के अंदर ही है, आर्टिकल 32 को संविधान का हृदय और आत्मा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संविधान के आर्टिकल 32 को, जो मूल अधिकारों के आर्टिकल 12 से 35 के बीच में आर्टिकल 32 जो है heart and soul of the Indian constitution कहा जाता है। राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है आर्टिकल 32 है। मूल अधिकार प्रोटेक्टेड बाय हमारे न्यायपालिका, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स, ठीक है। और इसलिए यहां पर आंसर क्या होगा? Option B. क्या आप सभी लोगों को समझ में आ रहा है? क्या मैं जो बातें एक्सप्लेन कर रहा हूं क्या रिटेन कर पाओगे? दिमाग में रही कि ना रही पहले ही बता दो सब लोग। दिमाग में ना रही तो फिर चिल्लैला है कोनो फायदा नहीं है, गला बैठल जाता और सब लोग के मजा आवता। तो कुछ याद, हार्ट एंड सोल ये संविधान का हृदय और आत्मा कहा जाता है, लेकिन आपके हृदय और आत्मा में ये जाना चाहिए, ठीक है। अरे हार्ट नहीं होता हो प्रियंका, हार्ट होता है, H E A R T, H E A R T, heart, ठीक है। ये वही हार्ट है जो धक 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 करता है, समझ गए ना। हाँ, अब हमरा समझ में आ गल कि सब कोई के समझ में आवता, सब कोई के समझ में आवता। हाँ, चले तो अगले प्रश्न पे, निम्नलिखित में से कौन सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की गणना की एक विधि नहीं है? जीडीपी की जो गणना की जाती है, which of the following is not a method to calculate the gross domestic product. आपको पता है जीडीपी है क्या? हमारे देश के अंतर्गत जो कुल उत्पादन होता है, टोटल उत्पादन होता है, चाहे वो वस्तु का हो तथा सेवा का हो, वस्तु तथा सेवा का, ये कितना पैसा का हुआ, मतलब सौ रुपये का हुआ, दो सौ रुपये का हुआ, ठीक है, वो जीडीपी हो गया। मतलब भारत में जितना वस्तु बन करके तैयार हुआ, ठीक है, जितना वस्तु बन करके तैयार हुआ, जितनी सेवाएं हुई, उसका कितना वैल्यू है, ठीक है, कई रुपया का हुआ, उसको हम क्या कहेंगे, जीडीपी कहेंगे। अरे बुझा गई लो बात। तो यहाँ पर प्रोडक्ट मेथड, इनकम मेथड, आय विधि, उत्पाद विधि और व्यय विधि, ये तीनों को मेथड होता है। और ये चौथा मेथड जबरदस्ती घुसा हुआ है यहाँ पे, इसको काट दीजिए, यही आपका आंसर है। ऑप्शन डी जो है कोनो मेथड नहीं है, ये तीन को जो है ना ये मेथड है। अब समझ में आया कि नहीं आया बताइए। भारत का जीडीपी मतलब भारत में कितना वस्तु बनकर के तैयार हुआ, और भारत का जो जीडीपी है तीन ट्रिलियन डॉलर है, मतलब तीन ट्रिलियन डॉलर से अधिक जा चुका है, साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर के आसपास पहुंच गया है। बिल्कुल, कौन है जो पीडीएफ मांग रहा है? वंदना जी हैं, वंदना पीडीएफ बिल्कुल मिलेगा, बिहार अड्डा टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। आप कहाँ पर जाइएगा, बिहार अड्डा 24/7, ये टेलीग्राम चैनल है जहां जाकर के आप हमारी पीडीएफ क्लास के कुछ देर के बाद आपको मिल जाएगा। इसको विजिट करते रहिएगा चैनल को। अब आ गई अगला सवाल, अब आ गई अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन उत्पादन कारक नहीं है? Which among the following is not a factor of production. उत्पादन के लिए प्रोडक्शन की जो मेन फैक्टर होता है, आ, शिखा मिश्रा जी पेड बैच कब आएगी? शिखा मिश्रा जी 21 मार्च से आ, क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है आपके लिए, तो मैं उसकी जानकारी पूरी दूंगा, ठीक है, थोड़ा बने रहिए क्लास में, ठीक है। मेघा, आ, शिखा जी ने पूछा था। <laughs> कोमल कह रही है भोजपुरी मत बोलिए, आप पर सूट नहीं करता। रे हम बिहार कहीं तो भोजपुरी ना बोली, कैसे नहीं के सूट करत। राहुल राज के प्रश्न है कि पीपीपी क्या है? ये है purchasing power parity, purchasing power parity, ठीक है। यहां देखिए land labour capital, land labour capital production का फैक्टर है, ये वेजेस नहीं है, इसलिए यहां पर क्या है, कारक नहीं है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा, वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य कौन सा है? बताइए आंसर क्या होगा। तीन भाषा को मिक्स।
भारत का भारत का सबसे बड़ा रबर प्रोड्यूसिंग स्टेट ये है केरल। एक बात याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि rubber board of India, rubber जैसे मैंने बताया था ना कि टी बोर्ड ऑफ इंडिया कोलकाता में है, spice board of India Kochi में है केरला में, कोकोनट बोर्ड ऑफ इंडिया जो है ये भी केरला में है, आ, कोट, आ, एर्नाकुलम में। Rubber board of India, rubber board of India जो है it is located in Kottayam. Kottayam जो है केरल में है, केरला, ठीक है। तो रबर का प्रोडक्शन जो होता है वो आपको पता है कि सबसे ज़्यादा होता है केरल में और तमिलनाडु में भी होता है। इवन वो जो एमआरएफ टायर आता है उसका नाम ही है मद्रास रबर फैक्ट्री, एमआरएफ। भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Kerala, option A. Coffee board जो है बेंगलुरु में है। अगला क्वेश्चन है कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहां पर है? एनएसई का नाम आपने सुना है। भारत में दो प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज है, एक एनएसई, दूसरा BSE, Bombay stock exchange, national stock exchange. देखिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज मुंबई में है और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भी मुंबई में है। एक बात याद रखना है कि अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज जहां पर शेयर ट्रेडिंग होता है, इतना तो समझ में आ ही रहा होगा, 1875, 1875 में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है और उन्नीस सौ बानवे में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज स्टैब्लिश हुआ। दुनिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज नीदरलैंड के कैपिटल एम्स्टर्डम में 1602 में स्थापित हुआ था। 1602 में आम्स्टर्डम, आम्स्टर्डम कौन से कंट्री का कैपिटल है? नीदरलैंड्स का। तो नीदरलैंड्स में एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज 1602 में स्थापित हुआ। दुनिया का सबसे पुराना, एशिया का सबसे पुराना बीएसई और एनएसई उन्नीस सौ बानवे। ठीक है, जो आप सुनते हैं ना सेंसेक्स, सेंसेक्स जो होता है ये बीएसई का होता है और निफ्टी जो शेयर इंडेक्स है ये एनएसई का होता है। तो सेंसेक्स और निफ्टी बढ़ता है तो हम कहते हैं शेयर बाजार उछाल पर है, और जब दोनों डाउन होता है तो हम कहते हैं शेयर बाजार धड़ाम से नीचे गिर गया। तो ये जो है राइज होता है और गिरते रहता है, ये डेली बेसिस पे होता है। अब यहाँ देखिए एमनेस्टी इंटरनेशनल एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, संगठन एक संस्था भी है, इसका मुख्य काम क्या है? एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है ये लंदन में है। कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर लंदन में है। तो ये किस लिए काम करता है एमनेस्टी इंटरनेशनल, बताइए?
एमनेस्टी इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करता है, मतलब मानव अधिकार के लिए काम करता है। जैसे भारत में मानव अधिकार की संस्था है, उसका नाम क्या है? NHRC, national human rights commission, जो उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित हुआ, जिसे हम क्या कहते हैं? राष्ट्रीय मानवाधिकार मानवाधिकार आयोग। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग कहाँ पर है? दिल्ली में है, ठीक है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो है दिल्ली में लोकेटेड है, NHRC national human rights commission उन्नीस सौ तिरानवे में। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं जस्टिस अरुण मिश्रा, ठीक है, justice Arun Kumar Mishra supreme court के रिटायर्ड जज हैं, जो अभी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। तो ये हमारे देश में हो गया, और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर एमनेस्टी इंटरनेशनल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपने नाम सुना होगा आंगनबाड़ी केंद्र का, ठीक है। आंगनबाड़ी सेंटर हर वार्ड में कहीं ना कहीं एक आंगनबाड़ी सेंटर होता है। और integrated child development services ICDS scheme aims to improve the nutritional and health status of children in the age group of. एकीकृत बाल विकास सेवा योजना का उद्देश्य आयु वर्ग के बच्चों के पोषण और स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना है। दरअसल हमारे देश में सबसे एक विकट परिस्थिति समस्या ये थी कि बच्चों का जो डेवलपमेंट बचपन में उनकी देखभाल होनी चाहिए, जिससे उनकी फिजिकल, देखिए जब तक किसी का शारीरिक विकास नहीं होगा तब तक मानसिक विकास, बौद्धिक विकास संभव नहीं है। इसी दृष्टि से ये शुरू किया गया था ICDS scheme, integrated child development scheme, जिसमें जीरो टू सिक्स इयर्स के बच्चे आते हैं, ठीक है, जीरो से सिक्स इयर्स तक। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार का पहला प्रधानमंत्री कौन बना? उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार का पहला प्रधानमंत्री कौन बना? और सबसे मैं चाहूंगा कि आंसर आना चाहिए। शीला तिवारी, भूख लगल बा हो अब। अरे भूख लगल बा तो थोड़ा देर रुक जाओ, उसके बाद खाना खा लिया। इस क्वेश्चन का आंसर हर किसी को देना है। 1937 बिहार का पहला प्रधानमंत्री कौन बना?
श्री कृष्ण सिंह। उस समय प्रोविंशियल जो प्रोविंसेस थे, राज्य थे, उनको क्या कहते थे? प्रोविंस कहते थे, प्रांत थे, तो प्रांतीय सरकारों के प्रमुख को प्रधानमंत्री कहा जाता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? भारत की संविधान सभा की उद्घाटन बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? भारत की तब्बू शेख जी पूछ रहे हैं सर आप कहाँ से? अरे भैया अभी चिल्ला चिल्ला के बोले हैं कि बिहार के पश्चिम चंपारण जिला से बेतिया मेरा होम टाउन है। अब बुझा गए नू, आवे के बका भेंट करे हमरा से, लेकिन लेकिन मुलाकात तो गुड़गांव में होगा, अड्डा 24/7 के ऑफिस में। अब यहाँ देखिए, भारत की संविधान सभा की उद्घाटन बैठक सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी और ये अस्था या अस्थायी अध्यक्ष थे। और जैसे ही दो दूसरा बैठक हुआ था उस समय भारत के जो अभी जो राष्ट्रपति रह चुके हैं हमारे राजेंद्र प्रसाद जी, तो वो अध्यक्षता की, इसलिए संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाता है तो राजेंद्र प्रसाद, अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष था? ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष था। <laughs> अभी किसी को डिनर करने नहीं जाना है, बस 20 मिनट और पढ़ना है और 20 मिनट के बाद मैं छुट्टी कर दूंगा, आप लोग डिनर करते रहना। अभी किसी को नहीं हिलना है, कहीं नहीं जाना है अभी यहां से। डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे प्रारूप समिति के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, भारत की संचित निधि से निधियों की निकासी के लिए प्राधिकार कहां से आना चाहिए? The authorization for the withdrawal of funds from the consolidated fund of India must come from. अब ये देखिए, भारत सरकार के पास कहीं से भी पैसा आता है, ये सारा पैसा जो आता है ना ऐसे ही देखिए, यही इसी टंकी में भरा जाता है यहाँ पर, और इसी में से बजट पेश होता है, तो इसी में से सारा पैसा जो है ये अलग अलग जो है पाइप बनाया जाता है, अलग अलग पैसा यहाँ अलग अलग मंत्रालयों को जाता है, समझ गए। और ये सारा पैसा जो है यहाँ से खर्च होता है। तो ये भारत का समेकित निधि है, मतलब सारे पैसे को मिला दिया तो ये संचित निधि हो गया। ठीक है, सारे पैसा को एक जगह मिला दिया, कहीं से पैसा आया सब इसी में भर दिया और यहीं से सारा पैसा खर्च हो रहा है। तो देश का बजट जब पेश होता है तो बजट यहीं से पेश होता है। इसके लिए संविधान में प्रावधान है, आर्टिकल 260 आर्टिकल 266 क्लॉज 1, ठीक है, ये है समेकित निधि, संचित निधि, इंग्लिश में कंसोलिडेटेड फंड कहा जाता है। तो कोई भी पैसा हमारे पार्लियामेंट के अप्रूवल के बाद, हमारे संसद के अप्रूवल के बाद ही निकाला जा सकता है, समझ गए। तो पार्लियामेंट से ऑथोराइज होगा तभी यहां से धन की निकासी संभव है। समझ में आ गया। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि निदेशक सिद्धांत किसी भी अदालत द्वारा लागू नहीं किए जा सकते। जो directive principles of state policy है, ये किसी भी देश, राज्य या कंट्री की सरकार के ऊपर एक सकारात्मक दायित्व है। हमारे संविधान में एक दायित्व दिया गया। जैसे मैं आपसे कहूं कि जैसे क्लास कंप्लीट हो आपको एक घंटे तक ना इसके नोट्स बनाने हैं, तो ये एक पॉजिटिव ऑब्लिगेशन है। अगर नहीं भी बनाइएगा, मुझे पता है कि आप कुछ नहीं करिएगा, खाना खाइएगा और चुपचाप सो जाइएगा, तो ये एक सकारात्मक दायित्व तो हमने दिया। नहीं भी, अब हो सकता है कि आप में से जिस जो सक्षम हो करेगा भी। वैसे ही संविधान में लिख दिया गया कि भारत सरकार को भारत के महिलाओं, बच्चों, बेरोजगारों के लिए उचित प्रावधान, उचित काम करना चाहिए। अब सरकार के पास पैसा होगा तब तो सरकार करेगी, वरना नहीं करेगी। तो ये एक सकारात्मक दायित्व है। अब इसके लिए तो न्यायालय में नहीं जा सकते, इसके लिए कोर्ट में नहीं जा सकते। मैं कहूं कि मेरा लिंक जो है आप शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। अब आप लाइक नहीं भी करिएगा, शेयर नहीं भी करिएगा तो हम सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट तो जा नहीं सकते, क्योंकि ये एक सकारात्मक दायित्व तो मैं आपके पे दे रहा हूं। It is not enforceable by court. तो ऐसी चीज जो संविधान में एनफोर्सिएबल है तो वो तो उसके लिए तो आप न्यायालय में जा सकते हो, मतलब न्यायालय के द्वारा प्रवर्तनीय है। तो भारत के संविधान के फंडामेंटल राइट्स जो है ये परिवर्तनीय है, लेकिन नीति निर्देशक तत्व जो है परिवर्तनीय नहीं है। किस आर्टिकल में कहा गया है? आर्टिकल 37। सरकार के पास अगर सक्षम है तो करेगी, नहीं सक्षम है तो नहीं करेगी। ठीक है, समझ में आ गया। अगला प्रश्न क्या है? भारत सरकार के किसके किससे FERA को प्रतिस्थापित किया? FERA जो एक एक्ट था, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट था, 1973 में पारित हुआ था। फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट था, एक ऐसा अधिनियम जिस अधिनियम के आधार पर भारतीय रिजर्व बैंक हमारे देश में विदेशी मुद्रा भंडार को नियंत्रित करता था।
<clears throat> समझ गए आप लोग? तो यहां पर देखिए भारत सरकार ने किससे एफईआरए को प्रतिस्थापित किया? तो फेमा अधिनियम जो 1990 में उन्नीस सौ निन्यानवे, नाइनटीन नाइनटी नाइन में पारित किया गया था। फेमा का मतलब होता है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम के आधार पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे बड़ी बीमा कंपनी है? भारत की सबसे बड़ी बीमा कंपनी है जो जिंदगी के साथ भी है और जिंदगी के बाद भी है। बस कुछ ही देर और, आपकी भूख जो लगी है मुझे पता है, तो कुछ देर और रुक जाइए, उसके बाद भोजन करिएगा। बिल्कुल अनीश रायजादा जी, मुझे बिल्कुल पता है। चलिए, LIC life insurance corporation of India, LIC की स्थापना आपको पता है कि भारत सरकार के अंतर्गत सबसे बड़ी बीमा कंपनी जो एलआईसी एक्ट 1956 के आधार पर स्थापित हुआ था, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि भारत में बीमा कंपनियों को, मतलब इंश्योरेंस सेक्टर को रेगुलेट कौन करता है, तो आईआरडीए करता है। कौन करता है? आईआरडीए। आईआरडीए क्या है? भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण। भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण जिसका स्थापना हुआ था 2000 में, और आईआरडीए का हेडक्वार्टर जो है हैदराबाद में है, ठीक है। कहाँ पर हेडक्वार्टर है? हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन क्या है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? Union public service commission UPSC. आपको बता दूं मैं कि 1 अक्टूबर 1926 को यूपीएससी की स्थापना हुई थी। कहां पर? न्यू दिल्ली में, ठीक है। शाहजहां मार्ग पर यूपीएससी का ऑफिस लोकेटेड है, ठीक है। 1926 1 अक्टूबर को यूपीएससी की स्थापना हुई थी। सवाल आपसे पूछा गया कि यूपीएससी की अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? अभी वर्तमान में यूपीएससी की चेयरमैन कौन है? मनोज सोनी है। कौन है यूपीएससी चेयरमैन? मनोज सोनी है। और यूपीएससी चेयरमैन की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं। देखिए, नॉट ओनली यूपीएससी, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर, भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश या यूपीएससी के चेयरमैन, अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग।
ऐसी तमाम नियुक्तियां जो है, जो संवैधानिक पदों पर आसीन लोग हैं, ये सब राष्ट्रपति करते हैं। ठीक है, कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? जनसंख्या के अध्ययन के रूप में जाना जाता है। The study of population is known as. Study of population, जनसंख्या के अध्ययन के रूप, अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? Demography, climatology, petrology, hydrology. Demography जनसांख्यिकी कहा जाता है जनसंख्या के अध्ययन को, तो ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन ये है कि इंपीरियल बैंक का गठन किस वर्ष में किया गया था? अब आप में से कुछ लोग होंगे जो इस बैंकवा का नाम ही नहीं सुने हैं, तो जो नाम ही नहीं सुने हैं उनको मैं बता दूंगा कि ये है क्या। इंपीरियल बैंक जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पुराना नाम है, पहले ये इंपीरियल बैंक के नाम से जाना जाता था। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पहले इंपीरियल बैंक ही था। ठीक है, इंपीरियल बैंक बना था कब? प्रतिभा नमस्कार। देखिए 1921 में इंपीरियल बैंक तीन बैंकों को मिलाकर के बनाया गया था। एक था bank of Bengal, bank of Bengal, दूसरा था bank of, bank of Bombay, तीसरा bank of Madras, bank of Madras. ठीक है, तीनों को मिलाकर के 1921 में इंपीरियल बैंक बना। एसबीआई अधिनियम 1955 में पारित किया गया और इसका नाम कर दिया गया भारतीय स्टेट बैंक। ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक। अगला क्वेश्चन ये है कि a persistent fall in the general price level of goods and services is known as. वस्तुओं और सेवाओं के सामान्य मूल्य स्तर में लगातार गिरावट को किस नाम से जाना जाता है? जैसे होता है ना कि वस्तु, वस्तु, शिव कुमार जी प्रणाम प्रणाम आपको भी। देखिए यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछा गया है कि हमारे देश में जब महंगाई बढ़ती है तो वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य जो लगातार बढ़ जाता है, तो हम कहते हैं कि भैया महंगाई बढ़ गई है, इन्फ्लेशन बढ़ गया है, तो उसे हम क्या कहेंगे? इन्फ्लेशन मतलब मुद्रास्फीति कहेंगे। लेकिन जब लगातार वस्तु और सेवाओं का प्राइस गिर रहा हो नीचे, तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे डिफ्लेशन। क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे डिफ्लेशन। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। उसे हम क्या कहेंगे? डिफ्लेशन कहेंगे। स्टैगफ्लेशन होता है जब महंगाई भी हो और बेरोजगारी भी बढ़े।
मतलब महंगाई बढ़ रही है और आर्थिक विकास चौपट है, तो मतलब झूठे महंगाई बढ़ रहा है, देश की अर्थव्यवस्था है कमज़ोर हो रही है, जीडीपी का ग्रोथ कम हो रहा है, लेकिन महंगाई बढ़े जा रही है धड़ल्ले से, तो इसको हम बोलेंगे मुद्रास्फीति जनित मंदी। मतलब मंदी भी हो और महंगाई। सामान्य तौर पर जब महंगाई बढ़ती है तो देश का आर्थिक विकास भी होना चाहिए, मतलब मंदी नहीं होना चाहिए। महंगाई के साथ आर्थिक विकास जुड़ा होता है, जब महंगाई बढ़ती है तो आर्थिक विकास होना चाहिए। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि महंगाई तभी बढ़ती है जब डिमांड बढ़ता है, ठीक है। तो जब डिमांड बढ़ेगा तो उत्पादन ज़्यादा होगा। मान लीजिए कि जब डिमांड राइज होगा तो प्रोडक्शन बढ़ना चाहिए, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो जीडीपी भी बढ़ेगा, देश का जीडीपी बढ़ेगा। ऐसा होगा तो प्राइस भले ही बढ़ेगा, प्राइस डिमांड बढ़ने से भले ही बढ़ेगा, लेकिन देश का जीडीपी बढ़ेगा, रोजगार का सृजन होगा, तो इसे हम पॉजिटिव मिलेंगे, ठीक है। महंगाई बढ़ेगी लेकिन रोजगार मिलेगा। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी ज़्यादा हो रहा है, आर्थिक मंदी आ गई, ऐसे सिचुएशन को स्टैगफ्लेशन कहते हैं, मुद्रास्फीति जनित मंदी या निस्पंदन भी कहते हैं, ठीक है। डिसइन्फ्लेशन क्या होता है? जैसे मान लीजिए टेन परसेंट इन्फ्लेशन है, घट करके एट परसेंट हो गई, इसका मतलब डिफ्लेशन नहीं हुआ, इसका मतलब है इन्फ्लेशन का रेट कम हो रहा है, तो डिसइन्फ्लेशन हुआ। ये क्या हुआ? डिसइन्फ्लेशन। डिफ्लेशन तो तब हुआ ना जब ये महंगाई निगेटिव में चला जाए, मतलब जी एक परसेंट भी बढ़ रहा है तो बढ़ रहा है ना, लेकिन माइनस वन परसेंट हो गया तो इसका मतलब घट रहा है, तो वो डिफ्लेशन हुआ। समझ में आया नहीं आया? थोड़ा मुश्किल तो होता ही है इकोनॉमिक्स के टर्म को समझना, मैं समझ रहा हूँ, लेकिन आई होप मैंने प्रयास किया है कि कम समय में आपको समझा पाऊँ। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है, सेशन बेनिफिशियल है। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल की घोषणा किस स्थितियों में की जाती है? क्वेश्चन नंबर साठ है कि भारत के संविधान के आर्टिकल तीन सौ बावन में जब राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है, नेशनल इमरजेंसी मतलब राष्ट्रीय आपातकाल, जब दूसरा देश भारत पे आक्रमण कर दे या भारत में आंतरिक विद्रोह हो जाए, सशस्त्र विद्रोह हो जाए, ऐसे सिचुएशन में जो है आ, राष्ट्रीय आपातकाल घोषित होता है, युद्ध, आक्रमण, ऐसे सिचुएशन में। तो ये जो है यहां देखिए, armed rebellion, external aggression and war, युद्ध, बाहरी आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, इसके कारण ही हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा भारत के राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। अब यहां पर देख सकते हैं कि आप लोगों को मैंने प्रश्नों के माध्यम से, संक्षिप्त विश्लेषण के माध्यम से हमने साठ प्रश्न आज कराए, जिसमें करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस थे, तो ज़्यादा भूमिका थी। तो इसी प्रकार से आपकी तैयारी जो है कंटिन्यू रहेगी। लेकिन हमारे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको सब्जेक्ट पर उनकी नॉलेज जो है ठीक नहीं है, तो उनका स्कोर बेहतर करने के लिए ही हम लोगों ने इस क्रैश कोर्स को स्टार्ट किया है। तो पूरी बिहार अड्डा 24/7 की टीम के माध्यम से ये क्रैश कोर्स शुरू किया जा रहा है, जिसमें ये टीम होगी फैकल्टी की, आप देख पाएंगे पूरी फैकल्टी की टीम, जहां पर जीके जीएस के लिए मैं रहूंगा, हमारे साथ आ, और भी फैकल्टी जैसे जितेंद्र सर रहेंगे, करंट में शशिकांत सर रहेंगे और Chandan sir science, reasoning Alok sir, Deepti ma'am English, Hindi के लिए प्रियंका मैम। तो ये पूरी जो टीम रहेगी, आपको पूरा कोर्स दिया जाएगा। और कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो प्रारंभ होगा 21 मार्च से, ठीक है। तरीका क्या है इसके एनरोलमेंट का, मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। फीस आपको ज़्यादा ज़रूर दिखेगा, लेकिन जैसे ही आप इस डिस्काउंट कूपन कोड को अप्लाई करेंगे फी बिल्कुल ही रिड्यूस हो जाएगा। कूपन कोड क्या है, Y six four five, इसको याद रखिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा कहीं पर। Y six four five apply करते ही फी रिड्यूस होकर के मात्र आपको सेवन हंड्रेड फोर रुपीज़ में, सात सौ चार रुपये में आपको कोर्स मिल जाएगा। और कहाँ पर मिलेगा, आपको ऐप पर जाना है, अड्डा 24/7 ऐप पर जाकर के बिहार चूज करना है और उसमें बैच का नाम यही दिखाएगा, Bihar BEd common entrance test 2023, 21 मार्च से शुरू हो जाएगा। ये फाइनल है कि उस दिन से बिल्कुल प्रारंभ हो जाएगा। क्रैश कोर्स है, इसलिए सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है यहाँ पर कवर हो जाएंगे, ठीक है। अब एक बात मैं और आप बताना चाहता हूँ, क्योंकि आपको पता है कि यूट्यूब के सेशंस के अंदर पूरा थ्योरेटिकल तो हम करा नहीं सकते, MCQs के बेस पे हम प्रयास पूरा कर रहे हैं, आपको भी पता है, आप अवगत हैं क्लासेस से ही, नई बात नहीं है। और ये इनिशिएटिव भी हमने स्टार्ट किया ताकि आपकी रिक्वायरमेंट भी थी, काफ़ी बच्चों के हमारे पास जो संपर्क कर रहे थे, ठीक है। और बिल्कुल अब तरीका जैसे मैं वेबसाइट से बता देता हूं, और एक और इम्पॉर्टेंट जानकारी मैं दे दूं, आपको कोई भी बुक्स वगैरह लेने हैं तो आज 12 बजे तक जो है बुक्स पर बहुत ऑफर चल रहा है, 22% फ्लैट ऑफ और डिलीवरी चार्ज फ्री है। 22% ऑफ बुक पे है, किसी भी बुक पे, कोई practice sets, guides, previous year papers, Adda 24/7 के जो सिलेक्टेड सारे बुक्स हैं टोटल और सारे चुनिंदे बुक्स हैं, उसके लिए कोड अप्लाई करना है वाई सिक्स फोर फाइव एस, मतलब एस कोड लगाना है वाई से छः सौ पैंतालीस एस। मैं दोनों आप लोगों को दिखा देता हूं। आप डायरेक्ट गूगल सर्च पे जाएंगे, गूगल सर्च में आप जा करके अड्डा 24/7 सर्च करिए। अड्डा 24/7 सर्च करते पहला लिंक ओपन हो गया अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम, इसको क्लिक करिए। इसको क्लिक करने के बाद जैसे ही वेबसाइट पूरी तरीके से ओपन हो जाए, ऐप में तो आपको दिखाई देगा मोबाइल में, यहाँ पर ऑल कोर्सेस में जाइए, ऑल कोर्सेस में यहाँ पर स्टेट एग्जाम्स में क्लिक करिए, स्टेट एग्जाम्स, ठीक है। यहाँ पर आएगा government job, state, JEE, GATE, तो स्टेट एग्जाम पे सिलेक्ट करना है। यहाँ बिहार पहले नंबर पे ही है। बिहार में आप कहाँ पर जाएंगे, देखिए एक लाइन दूसरी लाइन, यहाँ पर बिहार बीएड नजर आएगा, बिहार बीएड पे क्लिक कर दीजिए तो ये आपको बैच नजर आ गया, Bihar BEd online live classes.
Bihar BEd common entrance test, ये आपका कोर्स है, ठीक है। देख लिए आप लोग, इस कोर्स में आपको फीस दिखाएगा तीन हज़ार एक सौ निन्यानवे, लेकिन आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है। जैसे आपको शो हो जाएगा बैच इस तरीके से, आपको यहाँ पर बाई नाउ पे क्लिक करना है। बाई नाउ पे आपको करना क्या है, आपको ये अप्लाई नहीं करना है, आपको क्या अप्लाई करना है, यहाँ पर हमने जो कूपन कोड आपको बताया Y six four five, Y six four five coupon code जैसे ही अप्लाई करोगे, आपने देखा यहाँ पर वाई छः सौ पैंतालीस अप्लाई करते ही फी हो गया सात सौ पैंतीस रुपये, लेकिन जब आप ऐप से लेंगे तो ये सात सौ चार रुपये का पड़ेगा, ठीक है। तो ऐप से आप लोग जाकर के एनरोल कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर कूपन कोड डालने के बाद यहाँ करेंगे तो यहाँ full name, phone number, email आएगा, आप एनरोल्ड हो जाएंगे बैच में, ठीक है। उसके बाद पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो समझ गए, ये पूरा तरीका है, ऐप में और भी आसान है। इसके अलावा जो बुक्स वगैरह का मैं ऑफर बता रहा था जो आज बारह बजे तक ही है, तो बुक्स के लिए आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आप जाएंगे, आप वेबसाइट ओपन कर लिया और यहाँ पर आप, आप शुरू से ओपन करके मैं दिखा देता हूँ। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ओपन करिए, इसको क्लिक कर लीजिए और यहाँ पर आप बुक्स वगैरह में ऑल कोर्सेस, यहाँ पर आप जाएंगे, कोई भी कोर्स जैसे आप स्टेट एग्जाम सेलेक्ट कर लीजिए, बिहार सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर बुक्स वगैरह सेक्शन में किसी भी कोर्स में ओपन करके आप जा सकते हैं। जैसे यहाँ पर test series, online live class, कहीं से भी लिंक आ जाएगा। यहाँ पर बुक्स है, बुक्स नॉट ई बुक्स, आपको जो है हार्ड कॉपी दिया जाएगा। ये बुक्स पे क्लिक कर दीजिए। बुक्स में ये सारे बुक्स भी आपके जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, हर कोर्स से रिलेटेड बुक्स है। वहाँ पर अगर जैसे बुक्स आपको लेना हो तो जिस कोर्स से रिलेटेड भी आपको लेना हो उसके बुक्स यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। तो उसमें आपको एस कोड लगाना है, वाई छः सौ पैंतालीस एस। तो आप लोगों का कोई क्वेरी है तो आप पूछ लीजिए हमसे, ठीक है। शिखा मिश्रा जी, सर आपकी पढ़ाने में कितना क्वेश्चन आया था? शिखा मिश्रा जी, एग्जैक्टली नंबर कहना मुश्किल है, बट आपको पता होना चाहिए कि कंटेंट आपने क्लास किया है तो यू कैन जज की कितना uh, अच्छे क्वेश्चंस का संकलन रहता है और आपको बारीकी से समझाने का प्रयास किया जाता है आराम से, uh, आप बिल्कुल ही सामान्य भाषा में, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। आप इसकी चिंता बिल्कुल ही ना करें, पूरा आपको मेंटरशिप, पूरी क्लासेस हर तरीके से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। सत्ताईस दिन में बिल्कुल होगा। मेघा पांडे जी, आपको मैंने बताया कि क्रैश कोर्स है, तो क्रैश कोर्स में आपको वही चीज़ कराया जाएगा जो सिलेक्टेड है, बिल्कुल ही सिलेक्टेड टॉपिक्स। जैसे ये हमारा अनुभव होता है कि कौन कौन से टॉपिक्स सिलेक्टेड जहां से प्रश्न आने की संभावना है प्रीवियस ईयर्स पेपर को देखते हुए, तो टू द पॉइंट सिलेक्टेड सारे सब्जेक्ट करा दिए जाएंगे और डेली पाँच छः घंटे की क्लास होंगी तो आपका डेफिनेटली हो जाएगा।
ठीक है। बाकी और कोई क्वेरी किसी की? तो चलिए आप लोग सेशन में जुड़े, सेशन को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लिंक को शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपको लगा हो कि हमारी तरफ से एफर्ट किया गया है और ये आपके लिए हेल्पफुल है तो आपका भी थोड़ा कर्तव्य बनता है कि आप इसको शेयर ज़रूर कर दीजिए लिंक को, ताकि और लोग भी जुड़ पाएंगे हमारे साथ और भी स्टूडेंट्स का फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो बीएड की तैयारी करते हैं अपने राज्य में, अपने स्टेट में, और उनका भी हो जाए, क्वालिफाई हो जाएंगे तो कम से कम ये तो रहेगा कि हाँ स्टूडेंट्स हमारे बिहार अड्डा 24/7 की टीम के माध्यम से उनको हमने कराया और वो क्वालिफाई हुए, तो अगले साल का उनको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। जितना जल्दी बीएड कर लेंगे, आगे टीचर की वैकेंसी भी बहुत रहनी है बिहार में, उनका सिलेक्शन भी होगा। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, और सेशन को शेयर ज़रूर कर दीजिए और बैच एनरोलमेंट जल्दी करा लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि फ़ी को थोड़ा आगे भी और भी इंक्रीज़ भी किया जाए, तो इसलिए जितना जितना जल्दी हो जाए जब करना है तो एनरोलमेंट कर दीजिए। एक और महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप बिहार महापैक भी लेते हैं तो उसमें भी बिहार बीएड कवर रहेगा, और बिहार महापैक भी सेम प्रोसीजर से ले सकते हैं, वहाँ भी सेम डिस्काउंट कूपन कोड जो है ना वो अप्लाई करके आप Y645 से बिहार एग्जाम महापैक ले लेंगे, तो बिहार बीएड भी और भी एग्जाम्स की अगर आप तैयारी करते हैं वो भी कवर हो जाएगा। समझ गए? आई होप समझ में आ गया होगा। कोई डाउट कुछ भी होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, good night, good night all of you.